हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने परिवार Rojgar with Ankit में। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे, लाजवाब होंगे, एकदम बिंदास होंगे और साथ ही बहुत अच्छे से आप लोग अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे। तो एक बार सभी दोस्त बताएंगे कैसे हैं आप सब लोग, कैसी चल रही है दोस्त आप लोगों की पढ़ाई। कल से हमने एक सीरीज स्टार्ट की है जो रिवीजन सीरीज आप लोग कह सकते हैं। मतलब मैंने इसमें टारगेट बनाया है कि हम लोग 12 दिन कंटिन्यू इस क्लास को करेंगे। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहता है तो 12 दिन इस क्लास को कंटिन्यू करेंगे और 12 दिन में हम उन सारे चैप्टर्स को रिवाइज करने की कोशिश करेंगे जिससे 2020 में, 2017 में, 2012 में दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में क्वेश्चन बने थे। ठीक है, चांसेस हैं इस साल भी वहीं से सब कुछ बनेगा क्योंकि सिलेबस के अंदर वही चैप्टर हम लोगों को दिए गए हैं। तो मैं कह सकता हूं कि लगभग पूरे सिलेबस का जो रिवीजन है वो 50, 60, 70 क्वेश्चंस के थ्रू जो है हम लोग इस क्लास के अंदर कर रहे होंगे। यानी एक क्लास के अंदर हम लगभग लगभग एक चैप्टर को तो खत्म कर ही रहे होंगे। अगर दूसरा चैप्टर उसी के जैसा कोई छोटा चैप्टर है तो उसको भी खत्म करने की कोशिश करेंगे। जैसे कल आप लोगों ने देखा होगा कि नंबर सिस्टम और हम लोगों ने एचसीएफ एलसीएम को खत्म करने की कोशिश की थी। बच्चे फिर से मैं क्लास को स्टार्ट करने से पहले जो इस क्लास को कर रहे हैं उनके लिए बता दूं कि थोड़ा सा आप टाइम की वैल्यू को समझना है आप लोगों को, फर्जी कमेंट के चक्कर में नहीं पड़ना है। ये चैप्टर मैं ऑलरेडी आप लोगों को करा चुका हूं, बस रिवीजन कराने के लिए आया हूं। ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं, इन क्वेश्चंस को करने का तरीका ये होता है, क्यों, क्या, कैसे, ये बातें हम लोग क्लास के अंदर कर चुके हैं। आज जो हम पढ़ेंगे ऐसे होता है तो होता है, बस उन चीजों को हम लोग कर रहे होंगे क्योंकि रिवीजन का तरीका भी दोस्त मेरे यही होता है। तो तैयार हो जाइए, एक पानी की बोतल जो है अपने पास रख लीजिए और तैयार हो जाइए मेरे दोस्त। एक बेहतरीन सी क्लास हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। मैं पहले ही बता देता हूं, ये बीच में मत पूछना क्लास कितनी देर चलेगी। क्लास अराउंड ढाई से तीन घंटे चलेगी, थोड़ा सा बढ़ भी सकती है, थोड़ा सा घट भी सकती है, तो उतने समय के लिए आप लोगों को बने रहना होगा। ठीक है, तो एक बार दिल से स्वागत किया जाए कि हाँ हम लोग तैयार हैं, बस अब आप लोग शुरू कर दो। एक बार दिल से स्वागत किया जाए भाई, मेरा नहीं क्लास का स्वागत किया जाए। एक बार दिलों की बौछार कर दी जाए कि हाँ ये दिल जो है किसके लिए है, क्लास के लिए है, है ना। हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो Time & Work को पढ़ने वाले हैं। ये आप लोगों का फेवरेट टॉपिक होता है और फेवरेट टॉपिक के सॉल्यूशन भी हम लोग थोड़े से तेजी से करने की कोशिश करेंगे। ठीक है भाई, पहला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में, कल मैं बताऊंगा लास्ट में कि कौन सा चैप्टर हम लोग पढ़ने वाले हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों की सेवा में हाजिर है, फटाफट से सॉल्व करके मुझे बताइए।
क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? आप लोगों के सामने क्वेश्चन है, एक किसी कार्य को अकेले। हाँ, आज आप लोगों ने देखा होगा कि पेट का एग्जाम हुआ था तो उसमें कैलकुलेशन जो है अच्छी खासी पूछी गई है, तो हमें उस तरीके से भी तैयार रहना होगा जहां कैलकुलेटिव क्वेश्चन अगर हम इनसे पूछ लिया तो हम ये ना कहें आके कि हमने क्वेश्चन कैलकुलेशन की वजह से नहीं किया था, तो हमें उस तरीके से भी तैयार रहना होगा। तो कुछ क्वेश्चंस आपको ऐसे भी मिलेंगे जो आपको थोड़ा सा परेशान कर सकते हैं, लेकिन आपको परेशान होने की जरूरत मेरे दोस्त नहीं है, ठीक है। देखिए, ए किसी कार्य को अकेले छियानवे दिनों में कर सकता है। आपने कहा ए किसी कार्य को अकेले छियानवे दिनों में कर सकता है और बी अकेले उसी कार्य को 104 दिनों में कर सकता है। तो अगर मैं आप लोगों से पूछूं, अगर मैं आप लोगों से पूछूं कि मेरे भाई इनका एलसीएम कितना होगा, तो आप ना एक बार चार कॉमन ले लीजिए। आप कहेंगे यहाँ 24 बचेगा और यहाँ क्या बचेगा, चार दूनी आठ होगा, नौ दस दो बचेंगे, चार छह चौबीस हो जाएगा, ठीक है भाई। अभी दो भी कॉमन आ सकता है तो यहाँ आठ हो जाएगा, जब दो कॉमन आ गया तो यहाँ बारह बचेगा और यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ तेरह हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं बारह और तेरह का एलसीएम आपसे पूछूं तो तेरह दूनी छब्बीस को छह हासिल दो, तेरह एकम तेरह दो पंद्रह हो जाएगा। एक सौ छप्पन की गुणा आठ में कर दीजिए, आठ छह अड़तालीस को आठ हो जाएगा हासिल चार, आठ पंजे चालीस और चार चवालीस को चार हासिल चार। या फिर आप एक काम करिए, आप इसको ऐसे का ऐसे ही पूरा लिख लीजिए, है ना, पूरा लिखना चाहते हैं पूरा लिख लो। आठ छह अड़तालीस को आठ हासिल चार, आठ पंजे चालीस और चार चवालीस को चार हासिल चार, आठ एकम आठ और चार बारह हो जाएगा। अब यहां एक दिन का काम आप लोगों को निकालना है। एक दिन में ये कितना काम करेगा मेरे दोस्त, डिवाइड करिए, छियानवे एकम छियानवे होते हैं, कितना बचेगा अट्ठाईस, दो सौ अट्ठासी हो जाएगा, और छियानवे तिया होते हैं दो सौ अट्ठासी होते हैं। एक सौ चार से डिवाइड करिए, एक सौ चार एकम एक सौ चार होते हैं, बीस बचेगा दो सौ आठ हो जाएगा, एक सौ चार दूनी दो सौ आठ होते हैं। अगर दोनों मिलेंगे तो एक दिन में कितना काम करेंगे, पच्चीस काम करेंगे, तो बेटा बारह सौ अड़तालीस काम कितने दिन में कर देंगे। तो यहां से आप लोग क्या कहेंगे, पच्चीस चौका सौ होगा, चौबीस बचेगा दो सौ अड़तालीस हो जाएगा, पच्चीस ढाई ढाई सौ होता है नहीं जाएगा, पच्चीस निम्मा दो सौ पच्चीस, तो उनचास पॉइंट में ही सारे आंसर हैं। तो मेरे दोस्त पच्चीस निम्मा दो सौ पच्चीस होते हैं, तेईस बचेगा दो सौ तीस हो जाएगा, पच्चीस निम्मा दो सौ पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास हो जाएगा। तो क्वेश्चन का जवाब क्या हो जाएगा, उनचास पॉइंट नौ दो। बेटा मैंने सुबह भी बताया था, हाँ मैंने सुबह भी बताया था आप लोगों को कि आज जो मैं स्टार्ट करूंगा वो Time & Work स्टार्ट करूंगा। कल मैंने गलती से वो बोल दिया था, लेकिन आपके टाइम टेबल में भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। जिस दिन मैंने स्ट्रेटजी वीडियो बनाई थी उस दिन भी मैंने बताया था कि सेकंड चैप्टर जो होगा वो मेरे दोस्त Time & Work होगा, ठीक है।
ये चीज समझ में आई? अगर यहां से सीखने वाली कोई बात है वो है बस केवल और केवल एलसीएम लेना। आप लोग देखोगे ऑप्शन भी काफी नजदीक दिए हुए हैं, तो अप्रोक्सीमेशन भी यहां काम करने वाला नहीं है। हम लोगों को मेथड से ही जाना होगा। सवाल का जवाब उनचास पॉइंट नौ दो हो जाएगा। फटाफट बच्चे दूसरे क्वेश्चन का जवाब दो, क्या होगा दूसरे क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। दोनों मिलके आराम से पढ़ेंगे, ये तीन घंटे हमारे हैं, कोई भागने की जरूरत नहीं है, कोई कुछ करने की जरूरत नहीं है मेरे दोस्त, आराम से सारी चीजों को पढ़ेंगे। एलसीएम निकालने की ट्रिक बताई थी, छोटा तरीका वो होता है कॉमन ले लीजिए आप। इसमें से जो मैक्सिमम कॉमन आ सकता है, आपको लग रहा है आठ कॉमन आ सकता है, यहां बारह बचेगा, यहां तेरह बचेगा। इन दोनों में से कुछ भी कॉमन नहीं है तो इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन ही एलसीएम होगा। इसकी इसमें गुणा करेंगे एक सौ छप्पन आएगा और उसकी आठ में करेंगे तो मेरे दोस्त बारह सौ अड़तालीस आ जाएगा। इससे छोटी ट्रिक हो ही नहीं सकती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू आप लोगों के सामने है। क्या कहना चाह रहा है भाई क्वेश्चन? क्वेश्चन कहना चाह रहा है ए, बी और सी एक काम को पांच दिन, छह दिन और दस दिन में कर सकते हैं। पहला व्यक्ति जो है वो पांच दिन में कर सकता है, दूसरा व्यक्ति जो है वो छह दिन में कर सकता है और तीसरा व्यक्ति जो है वो दस दिन में करता है। बच्चा बच्चा इस बात को जानता है कि इन तीनों से डिवाइड होने वाली संख्या तीस होगी। एक दिन में छह काम करेगा, ये एक दिन में पांच काम करेगा और ये एक दिन में तीन काम करेगा, ठीक है। ये कार्यक्षमता आपके सामने आएगी। क्वेश्चन ने कहा है एक साथ कार्य करते हुए वे उसी कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे, यानी अगर ये तीनों लोग मिल जाते हैं तो उस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे। तो मेरे दोस्त ये छह कार्य, ये पांच कार्य और ये तीन कार्य, छह और पांच ग्यारह और तीन चौदह, यानी एक दिन में चौदह कार्य करेंगे तो तीस कार्य कितने दिन में कर देंगे। काटा पीटी मचाएंगे तो दो से काटेंगे पंद्रह बार, दो से काटेंगे सात बार, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह हो जाएगा। क्वेश्चन का जवाब क्या होगा? दो सही एक बटे सात। क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन आप लोगों के सामने है। फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। ये सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के नहीं है, जस्ट अभी एक दो महीने पहले जो एग्जाम में पूछे गए हैं वो सारे क्वेश्चन हैं और हर टाइप कवर हुआ है इसमें, तो इसलिए मैंने वही क्वेश्चन उठाए हैं टाइप कवर करने के लिए जो अभी जस्ट रिसेंट के एग्जाम में आप लोगों से पूछे गए हैं। बीच बीच में दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के भी क्वेश्चन मैंने डाले हुए हैं, तो परेशान होने की जरूरत आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन ने कहा है ए किसी कार्य का एक बटे तीन भाग। मेरे दोस्त इस बात को देखना, अगर एक बटे तीन भाग जो है वो सात दिन में करता है तो पूरा कार्य कितने दिन में कर देगा? तीन सत्ते इक्कीस दिन में कर देगा। आगे बढ़ते हैं। बी उसी कार्य का दो बटे सात भाग दस दिन में पूरा करता है। बी उसी कार्य का दो बटे सात भाग दस दिन में पूरा करता है तो पूरा कार्य कितने दिन में कर देगा? तो आप कहेंगे पैंतीस दिन में कर देगा। बहुत शानदार।
ए और बी दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं? यहां के बाद तो क्वेश्चन सेम हो चुका है, अगर दोनों का एलसीएम मैं आपसे पूछूंगा तो आप 105 बताएंगे। कैसे सात कॉमन भी ले सकते हैं मेरे दोस्त दोनों में से, यहां तीन बचेगा, यहां सात कॉमन लेंगे तो यहां पांच बचेगा। तीन और पांच में कुछ भी कॉमन नहीं है, इसलिए दोनों का मल्टीप्लीकेशन इसके साथ हो जाएगा तो 105 आ जाएगा। ठीक है भाई, अगर 105 काम 21 दिन में तो एक दिन में पांच काम होगा, और 105 काम 35 दिन में तो एक दिन में मेरे दोस्त तीन काम हो जाएगा। ठीक है, अगर मैं यहां से आप लोगों से पूछूं मेरे दोस्त ए और बी दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में खत्म करेंगे, तो एक दिन में आठ काम, तो 105 काम कितने दिन में कर देंगे, तो आप कहेंगे आठ एकम आठ, दो बचेंगे, आठ तिया चौबीस, तेरह सही एक बटे आठ इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थर्ड इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। तेरह सही एक बटे आठ इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। पोल की व्यवस्था नहीं है यार, ये फालतू चक्करों में मत पड़ा करो। एक कॉपी में एक साइड लिखो, वन से लेके ट्वेंटी तक नंबरिंग कर दो, उसके सामने जो है वो आंसर लिखने, कौन से राइट है कौन से रॉन्ग है। अगर आप लोग 85 टू 90 परसेंट क्वेश्चन आज के सॉल्व कर पा रहे हो तो आपको Time & Work में दिक्कत लेने की जरूरत नहीं है, आप 100 परसेंट वहां क्वेश्चन करके आओगे। ये निष्कर्ष होता है, ये तरीका होता है, ये फाइंड आउट करने का तरीका है कि हाँ हमारा चैप्टर वीक है या हमारा चैप्टर स्ट्रांग है। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ, फटाफट बताइए क्या होगा। कुछ बेहतरीन क्वेश्चन भी आएंगे, है ना, आराम से उन्हें सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है कि ए बी सी मिलकर एक कार्य को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं। मेरे दोस्त तीनों से कार्य कराइए और बारह दिन में कार्य पूरा कर सकते हैं, लिख दीजिए, है ना। ए और बी अकेले उस कार्य को छत्तीस दिन में कर सकते हैं, ये दोनों मिलकर उस कार्य को छत्तीस दिन में कर सकते हैं। और सी अकेले उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा? बेटा बारह और छत्तीस से कटने वाली संख्या छत्तीस होगी, एक दिन में तीन कार्य और एक दिन में एक कार्य। ये दोनों मिलके एक दिन में एक कार्य करते हैं। अगर इन दोनों ने मिलके एक दिन में एक कार्य किया होगा और काम हुआ है मेरे दोस्त तीन, तो क्या सी ने उसी एक दिन में दो कार्य किया होगा? तभी तो मेरे दोस्त एक और दो मिलके तीन बनाएंगे। यानी अगर ये दोनों मिलके एक काम कर रहे हैं तो सी ने अकेले ने दो काम किया होगा, तब जाके तीन काम हुआ होगा। अगर सी अकेला एक दिन में दो काम करता है तो छत्तीस काम कितने दिन में कर देगा? तो मेरे दोस्त जवाब हो जाएगा सी अकेला उस काम को अट्ठारह दिन में कर देगा। ऑप्शन ही नहीं है, ऑप्शन ही नहीं है मेरे दोस्त। लेकिन आप सभी लोगों का भी आंसर ठीक है, मेरा भी आंसर ठीक है। ऑप्शन नंबर ई क्या हो जाएगा? अट्ठारह दिन इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, आगे बढ़े। चलिए, और भी कोई ऐसा योद्धा है जिसका आंसर जो है वो ऑप्शन से मैच कर रहा हो? फटाफट बताइए।
हाँ नहीं है जरूरी, आंसर देना बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि आंसर ना दे, बिल्कुल मत दीजिए, अपनी कॉपी में लिखिए, ठीक है। छत्तीस आएगा क्वेश्चन, अच्छे से पढ़ो, अच्छे से पढ़ लेते हैं। ए और बी सी मिलकर एक कार्य बारह दिन में पूरा कर सकते हैं, ए और बी अकेले उस कार्य को छत्तीस दिन में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। तो बारह और छत्तीस का एलसीएम कितना आएगा मेरे दोस्त? तो A as well as B alone, अच्छा अलग अलग कह रहा है मेरे दोस्त, सुनना क्वेश्चन में लोचा हो गया है, देखो ध्यान से। क्वेश्चन ने ये कहा है कि तीनों लोग मिलके बारह दिन में पूरा कर सकते हैं। अगर आप इंग्लिश देखोगे, अगर आप इंग्लिश देखोगे, थोड़ा सा ध्यान से सुनिए, एलोन बोला है उसने A as well as B, यानी ए और बी अलग अलग उस काम को छत्तीस दिन में कर सकते हैं। ए भी उस कार्य को छत्तीस दिन में कर सकता है, बी भी उस कार्य को छत्तीस दिन में कर सकता है। तीनों का एलसीएम कितना आएगा? छत्तीस आएगा। ये एक दिन में तीन कार्य करेगा, ये एक दिन में एक कार्य और ये एक दिन में एक कार्य। अगर ए और बी एक दिन में एक एक कार्य करते हैं और काम हुआ है टोटल तीन, तो सी ने एक दिन में एक कार्य किया होगा। तो बेटा छत्तीस कार्य कितने दिन में कर देगा? छत्तीस दिन में कर देगा। एलोन बोला है, एलोन का मतलब होता है अकेले, अकेले मतलब अलग अलग अकेले काम कर रहे हैं, अलग अलग अकेले काम कर रहे हैं। तो जवाब हो जाएगा छत्तीस छत्तीस जो होगा इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद बताने वाले साथी को। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? हाँ क्वेश्चन नहीं छूटेगा, इससे अलग कुछ करने की जरूरत नहीं है। बड़े बेहतरीन क्वेश्चन लेके आया हूं। ए किसी काम का बीस परसेंट, कितने बच्चे जानते हैं कि बीस परसेंट का मतलब एक बटे पांच होता है। ए किसी काम का एक बटे पांच जो है वो चार दिनों में कर सकता है, तो क्या पूरा कार्य बीस दिनों में कर देगा? ये बात क्लियर होगी, पांच चौक बीस दिनों में कर देगा, ठीक है भाई। बी उसी काम का तैतीस सही एक बटे तीन परसेंट, तैतीस सही एक बटे तीन परसेंट का मतलब होता है एक बटे तीन, उसे कितने दिनों में कर सकता है? दस दिनों में। तो क्या पूरा कार्य जो है वो तीस दिन में कर देगा? दस या तीस हो जाएगा, ठीक है। उन्होंने नौ दिन तक एक साथ कार्य किया, बाद में पढ़ेंगे, पहले यहां तक जो है इसका हिसाब किताब देख लें। बीस और तीस का एलसीएम साठ होगा, एक दिन में तीन कार्य करेगा और एक दिन में दो कार्य करेगा। आ गया क्या एक दिन का कार्य? अब क्वेश्चन ने कहा है कि उन्होंने नौ दिन तक एक साथ कार्य किया, नौ दिन तक एक साथ कार्य करते हैं, अगर दोनों एक दिन में पांच कार्य करते हैं तो क्या उस नौ दिन में पैंतालीस कार्य खत्म कर दिया होगा? अब जब साठ में से पैंतालीस कार्य हो चुका है तो बचा कितना होगा? पंद्रह कार्य शेष बचा होगा। आगे क्या कह रहा है क्वेश्चन? और फिर से ने, सी ने शेष कार्य को छह दिन में पूरा किया है। सी क्या करता है मेरे दोस्त? शेष कार्य को कितने दिन में पूरा करता है? छह दिन में। तो क्या एक दिन में आप कह सकते हैं ढाई काम करेगा? क्या सी एक दिन में ढाई कार्य करेगा? बहुत शानदार।
बी और सी मिलकर समान कार्य का पिछहत्तर परसेंट कितने दिन में पूरा करेंगे? समान कार्य मतलब साठ, इसका पिछहत्तर परसेंट काम निकाल लो कितना होगा। क्या पिछहत्तर परसेंट कार्य ये हो जाएगा? उसने कहा है अगर बी और सी मिल जाते हैं तो ये वाला कार्य कितने दिन में करेंगे, तो टोटल कार्य को एक दिन के कार्य से डिवाइड कर दो, यही तो होता है। तो दोनों मिलके एक दिन में साढ़े चार कार्य करते हैं, तो इतना काम कितने दिन में करेंगे, क्या साढ़े चार से डिवाइड कर देंगे? आप लोग यहां से पॉइंट हटाइए, यहां जीरो बढ़ाइए, दो जीरो से दो जीरो उड़ाइए, यहां से देखेंगे पंद्रह पंजे पिछहत्तर होते हैं, पंद्रह तिया पैंतालीस होते हैं, तीन दूनी छह होते हैं और पांच दूनी दस हो जाएगा। क्या बी और सी मिलकर शेष, बी और सी मिलकर पूरे कार्य का पिछहत्तर परसेंट जो है वो दस दिन में खत्म कर देंगे? सभी जब बच्चों का जवाब आ चुका है। क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह आप लोगों के सामने है। फटाफट बताइए भाई क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। साठ कहां से आया, कौन सा साठ? अरे भैया एलसीएम है, ऐसा घोर अन्याय क्यों कर रहे हो मेरे दोस्त, हैं? साठ कहां से आया, ऐसा बड़ा अन्याय क्यों कर रहे हो मेरे साथ, मेरे साथ या जिससे भी पढ़ा है उसके साथ ऐसा अन्याय क्यों कर रहे हो? क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर छह बताइए, क्वेश्चन ने क्या कहा है? क्वेश्चन ने कहा है, बात को थोड़ा सा समझिए, साढ़े चार कहां से आए उसे बता देता हूं। उसने कहा है बी और सी मिलकर, बी कितना कर रहा करता है एक दिन में दो कर रहे, और सी कितना कर रहा है एक दिन में ढाई कर रहे हैं, दोनों मिलेंगे तो एक दिन में साढ़े चार कर रहे, तो टोटल कार्य का पिछहत्तर परसेंट कितने दिन में करेंगे, तो आ जाएगा दस दिन। ठीक है, ए और बी एक परियोजना को नौ दिन में पूरा कर सकते हैं। भाई साहब ए और बी जो है किसी काम को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं, नौ दिन में। बी और सी उसी कार्य को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं, बारह दिन हो गया। जबकि सी और ए जो है उसे अट्ठारह दिन में पूरा कर सकते हैं। आगे का क्वेश्चन बाद में पढ़ेंगे, पहले हिसाब किताब इसका बना लें। नौ बारह अट्ठारह का एलसीएम छत्तीस होता है, नौ चौक छत्तीस होगा, बारह तिया छत्तीस होगा और अट्ठारह दूनी छत्तीस होगा। मैंने आपको बताया है ऐसे क्वेश्चन में अगर आप इन तीनों को जोड़ोगे तो हर जगह पाओगे कि दो तो ए काम कर रहे हैं, दो ही बी काम कर रहे हैं और दो ही सी काम कर रहे हैं। ये सारे लोग मिलके टोटल नौ काम करते हैं, चार और तीन सात और दो नौ। तो एक एक व्यक्ति कितना काम करेगा, ये तीनों मिलकर एक दिन में साढ़े चार काम करेंगे। ठीक है, क्वेश्चन ने कहा है ए बी और सी मिलकर कितने दिनों में परियोजना को पूरा कर लेंगे। तो मेरे दोस्त अगर टोटल कार्य हम लोगों को छत्तीस करना है और ये तीनों मिलकर एक दिन में साढ़े चार कार्य करते हैं तो छत्तीस कार्य कितने दिन में कर देंगे, नौ चौक छत्तीस होता है, नौ पंजे पैंतालीस होता है। क्या मामला जो है वो आठ दिन में रफा दफा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट बताइए भाई।
क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है ना, देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, इंग्लिश में बी प्लस सी गलत दिया हुआ है, इंग्लिश में बी प्लस सी गलत दिया हुआ है। In how many days will B and C together, सही तो है, हिंदी में भी बी और सी दिया हुआ है। अच्छा, इंग्लिश में they work together for nine days and then C completed the remaining work in six days, सही है बिल्कुल। चलिए यहां आइए। अच्छा, इंग्लिश में बी और सी टू डेज दिया हुआ है तो ट्वेल्व कर लो बेटा, इतना तो कॉमन सेंस आप लोगों को लगाना होगा, है ना। ये फर्जी क्वेश्चन मत करो। मैं एक घंटे में टारगेट बना के लेके आया था, मैं एक घंटे में हाँ जो पढ़ा रहा हूँ अगर वह हम पढ़ चुके हैं सर तो बेटा आपसे कहूँगा कि आप ऐसे ही चले जाइए क्लास से और जाके और किसी चीज़ की प्रैक्टिस कर लीजिए। मैं तो फिर भी बोल चुका हूँ कि जो पढ़ चुका है, जो रिवीजन नहीं करना चाहता है, उसे ज़रूरत ही नहीं है इस क्लास की। मैं तो जस्ट चीज़ों को रिकॉल करा रहा हूँ आप लोगों को, है ना। तो अब नया पढ़ने की मुझसे उम्मीद मत करो कि नया मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा। देखिए ए और बी किसी कार्य को 36 दिन में कर सकते हैं, तो आपने कहा ए और बी जो है किसी कार्य को, लेकिन मैं कौन जो क्वेश्चंस हैं वो सेलेक्टेड लेके आया हूं। बी और सी उसी कार्य को 60 दिन में कर सकते हैं, बी और सी उसी कार्य को 60 दिन में कर सकते हैं, ए और सी उसी कार्य को 45 दिन में कर सकते हैं। तो क्या कोई ऐसा प्राणी है जो इन तीनों का एलसीएम बता पाए मुझे? तो आप कहेंगे जी तीनों का एलसीएम आप लोग देख लीजिए, पहले तीन कॉमन ले लो, तीन कॉमन लोगे तो यहाँ बारह बचेगा, यहाँ बीस बचेगा और यहाँ पंद्रह बचेगा। पूरी दुनिया इस बात की गवाह है कि इन तीनों का एलसीएम साठ आता है। पूरी दुनिया इस बात की गवाह है कि इन तीनों का एलसीएम साठ आता है और साठ की गुणा तीन में करते हैं तो बच्चा भी जानता है एक सौ अस्सी आता है मेरे दोस्त। अगर 180 काम 36 दिन में तो एक दिन में पांच काम, 180 काम 60 दिन में तो एक दिन में तीन काम, 180 काम 45 दिन में तो एक दिन में चार काम। अगर यहां से आप लोग देखेंगे तो वही पुराना घिसा पिटा अपना तरीका कि हाँ बेटा यहां दो दो लोग सब काम कर रहे होंगे, पांच और तीन आठ और चार बारह, यानी कि एक दिन में तीनों मिलकर छह काम करेंगे। अब क्वेश्चन ने पूछा क्या है, क्वेश्चन ने कहा है कि अकेले ए उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेगा, यानी ए की इफिशियंसी मुझे निकालनी है। अगर मुझे इसकी इफिशियंसी निकालनी है तो इन दोनों की वैल्यू रखनी होगी। बी और सी एक दिन में तीन काम करते हैं, ये प्लस का तीन है, जब उधर जाएगा माइनस का तीन हो जाएगा, तो क्या ए जो रहेगा वो एक दिन में तीन काम करेगा? हाँ या ना? अगर ए अकेला तीन काम करता है तो 180 कार्य कितने दिन में कर देगा? तो आप कहेंगे, आप कहेंगे 60 दिन में काम ही खत्म हो जाएगा। Option number A is the correct answer. ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, क्वेश्चन नंबर आठ।
फटाफट बताइए। क्वेश्चन नंबर आठ आप लोगों के सामने है। क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कहना चाह रहा है भाई साहब ए, बी और सी जो है अलग अलग कार्य को, तीन व्यक्ति हैं ए, बी और सी। पहला व्यक्ति बारह दिन में, दूसरा व्यक्ति पंद्रह दिन में और तीसरा व्यक्ति बीस दिन में करता है। तो आगे क्वेश्चन मत पढ़िए, पहले इसे सॉल्व कर लीजिए। एक दिन में पांच काम, एक दिन में चार काम, पंद्रह चौका साठ और एक दिन में तीन काम हो जाएगा। अब देखिए आगे क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि वे चार दिन एक साथ मिलकर कार्य करें तो जब एक साथ मिलेंगे तो एक दिन में कितना कार्य करेंगे, बारह काम कर देंगे। तो मेरे दोस्त चार दिन में कितना कार्य कर देंगे, तो आप कहेंगे अड़तालीस कार्य वो कर चुके होंगे। तो क्वेश्चन ने कहा है तो कितना कार्य शेष बचेगा। मेरे दोस्त साठ में से अड़तालीस कार्य हो चुका है तो क्या बारह कार्य शेष बचा होगा? ये शेष जो बचा होगा कितने में से बचा होगा, तो आप कहेंगे साठ में से बचा होगा। यानी बारह कार्य बचा हुआ है कितने में से, साठ में से। तो मेरे दोस्त आप कहेंगे एक बटे पांच कार्य बचा हुआ है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, question number nine. Question number nine फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। हाँ देखिए क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। क्वेश्चन ने कहा है, बढ़िया क्वेश्चन है, ए और बी किसी काम को क्रम से बारह दिन और अट्ठारह दिन में कर सकते हैं। ए किसी कार्य को बारह दिन में कर सकता है और बी उसी कार्य को अट्ठारह दिन में कर सकता है। दोनों से कटने वाली संख्या छत्तीस होगी। ये एक दिन में तीन कार्य करेगा और ये एक दिन में दो कार्य करेगा। ठीक है भाई। अब क्वेश्चन ने कहा क्या है, उन्होंने चार दिन के लिए एक साथ मिलकर काम किया, चार दिन उनसे एक साथ काम करा दो भाई, जब दोनों मिलेंगे तो एक दिन में पांच कार्य करेंगे, तो चार दिन में उन्होंने बीस कार्य कर दिया होगा। आगे बढ़ते हैं, जिसके बाद बी को सी से प्रतिस्थापित कर दिया गया, यानी उसके बाद बी महोदय को हटा दिया गया है, सी को हम ले आए हैं, और शेष काम ए और सी द्वारा अगले चार दिनों में पूरा किया गया। अब ध्यान से सुनना बेटा, अगर छत्तीस दिन छत्तीस कार्य में से बीस कार्य हो चुका है तो शेष कार्य कितना बचा होगा, क्या कोई मुझे बता पाएगा? तो आप कहेंगे छत्तीस में से बीस जाएगा तो सोलह कार्य बचा होगा। अगर ये शेष कार्य ए और सी को करना है तो वो चार दिन में कर देते हैं, तो क्या दोनों मिलकर एक दिन में चार कार्य करते होंगे?
अगर दोनों मिलकर एक दिन में चार कार्य करते होंगे तो क्या एक दिन में ए जो है वो तीन कार्य करता है? तो क्या आप कह सकते हैं एक दिन में सी जो है वो एक कार्य करेगा? तभी तो दोनों मिलकर एक दिन में चार कार्य करेंगे, हाँ या ना? तो अब आगे पढ़िएगा। क्वेश्चन ने कहा है तो सी अकेले उसी काम का 50 परसेंट कितने दिन में पूरा करेगा? 50 परसेंट का मतलब है टोटल काम का आधा काम, यानी 18 काम जो है वो सी अकेला कितने दिन में पूरा करेगा? तो सी एक दिन में एक काम करता है तो 18 काम कितने दिन में खत्म कर देगा? तो सवाल का जवाब हो जाएगा 18 दिन। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? 18 दिन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, एकदम से क्लिक नहीं करता है जब हम एग्जाम हॉल में बैठे हुए होते हैं। बड़ा शानदार क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, बहुत शानदार, जिनका भी 18 आया देखो, और थोड़ा सा ईमानदारी से चलना, ऐसा नहीं है हाँ मैं यही सोच रहा था। जो रॉन्ग है उसे रॉन्ग लगाना, जो राइट है मेरे दोस्त उसे राइट लगाना, और लास्ट में मुझे बताना कि आपका स्कोर जो है वो क्या रहा है, ठीक है। फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। एक बेहतरीन सा क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन कहना चाहता है कि ए, बी और सी की दक्षता, दक्षता मतलब इफिशियंसी, तीनों की दक्षता जो है वो आपको दी हुई है ए, बी और सी। अगर मैं तीनों की इफिशियंसी का रेशो आप लोगों से पूछूं, कार्यक्षमता का अनुपात आपसे पूछूं, तो आप बताएंगे ये तीनों मिलकर एक दिन में पांच, तीन और दो काम करते हैं। एक साथ मिलकर काम करते हुए वे किसी काम को 21 घंटे में पूरा करते हैं। तो सबसे पहला काम है टोटल काम निकालना। अगर ये एक घंटे में पांच, ये एक घंटे में तीन, ये एक घंटे में दो, जब तीनों मिलेंगे तो एक घंटे में दस कार्य होगा, और तीनों मिलके 21 घंटे में कार्य पूरा करते हैं तो क्या टोटल कार्य जो है वो 210 हो जाएगा, यानी टोटल वर्क जो है वो 210 हो जाएगा, होगा या नहीं? अब वो कहना चाह रहा है बी अकेला उस काम का 40 परसेंट, इसका 40 परसेंट काम करना है, तो क्या आप बता सकते हैं कि इसका 40 परसेंट जो काम होगा वो चौरासी होगा? ये किसको करना है? बी को करना है। बी एक घंटे में तीन कार्य करता है तो चौरासी कार्य कितने घंटे में कर देगा? तो बच्चे सुशील सा जवाब होगा 28। सुंदर और सुशील सा जवाब क्या हो जाएगा? 28 घंटे में मामले को रफा दफा कर देगा। क्वेश्चन नंबर 11, फटाफट बताइए क्या एक घंटे में 25 क्वेश्चन हो पाएंगे? ट्रिक भी बताओ। <laughs> बता भाई इसमें क्या ट्रिक बताऊं तुझे, क्या ट्रिक चाहता है मेरे दोस्त? इसमें ट्रिक है छोड़ दो, है ना, ये इसकी बेस्ट ट्रिक है। क्वेश्चन नंबर 11 बताइए क्या कहेगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब।
आप ना फर्जी कमेंट करते रहो, वो समझ जाओ कि आप किस दिशा में जा रहे हो, सिलेक्शन का रेट क्या है, कंपटीशन कितना है और आप किस दिशा में जा रहे हो वो आप खुद समझ सकते हैं, है ना। ये फर्जी कमेंट वालों के लिए है। एक कार्य करने के लिए ए, बी और सी की क्षमताओं का अनुपात जो है, यानी फिर से तीनों की कार्य क्षमता का अनुपात कितना दिया हुआ है, तो आप कहेंगे सात, तीन और पांच दिया हुआ है। तीने, तीनों की कार्यक्षमता का अनुपात जो दिया हुआ है वो सात, तीन और पांच दिया हुआ है, ठीक है। एक साथ काम करते हुए वे 21 दिनों में उस काम को पूरा कर सकते हैं। पहले टोटल काम निकाल लीजिए, जब तीनों एक साथ काम करेंगे तो सात और तीन दस और पांच पंद्रह काम एक घंटे में करेंगे, तो 21 घंटे में कितना काम कर देंगे, तो आप कहेंगे 21 घंटे में 315 काम टोटल हो जाएगा। भाई इक्कीस पंजे एक सौ पांच को पांच हासिल दस, इक्कीस एक कम इक्कीस और दस इकतीस हो जाएगा। अब क्वेश्चन ने कहा है पंद्रह दिनों के लिए ए और सी ने एक साथ काम किया। ए एक घंटे में सात काम और सी एक घंटे में पांच काम, तो टोटल मिलके एक घंटे में बारह काम, तो पंद्रह दिनों तक सात काम किया है पंद्रह घंटे तक, तो क्या ए पंद्रह घंटों में इन्होंने एक सौ अस्सी काम निपटा दिया होगा? अच्छा दिन आ रहा है तो पंद्रह दिन में इन्होंने एक सौ अस्सी काम कर दिया होगा, ठीक है। अच्छा तीन सौ पंद्रह में से एक सौ अस्सी काम हो चुका है तो बचा कितना होगा, तो आप कहेंगे, आप कहेंगे एक सौ पैंतीस काम अभी शेष बचा हुआ होगा। अब वो कह रहा है सी ने एक साथ काम किया, शेष कार्य बी द्वारा अकेले कितने दिनों में पूरा किया जाएगा? शेष कार्य बचा कितना है, एक सौ पैंतीस है। ये किससे कराना है, बी से कराना है। बी एक दिन में तीन काम करता है तो एक सौ पैंतीस कार्य कितने दिन में कर देगा, तो सवाल का जवाब कितना हो जाएगा, पैंतालीस दिन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बताइए क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्या कहना चाह रहा है, ए एक निश्चित काम को तीस दिनों में पूरा कर सकता है, बहुत अच्छी बात है। बी जो है वो ए से पच्चीस परसेंट अधिक कुशल है, बी जो है वो ए से पच्चीस परसेंट अधिक कुशल है। पच्चीस परसेंट अधिक कुशल होने का मतलब क्या है कि अगर ए चार काम करता है तो बी जो है उससे एक ज्यादा, यानी बी जो है वो पांच काम करता है। इनकी कार्यक्षमता का जो अनुपात होगा वो पांच चार हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उसने कहा है सी जो है वो बी से बीस परसेंट अधिक कुशल है। बीस परसेंट का मतलब क्या है, एक बटे पांच। सी जो है किससे, बी से, तो बी अगर पांच काम करता है तो सी इससे पच्चीस बीस परसेंट अधिक कुशल है, तो क्या ये छह काम करता होगा?
करता होगा या नहीं? अब मेरे दोस्त रेशो निकाल लो, पड़ोसी कौन पांच, पड़ोसी कौन पांच, ऐसी कोई संख्या है जो कट सकती है? आप कहेंगे तीनों जगह पांच मौजूद है। तो बेटा सी एक दिन में एक काम, बी एक दिन में पांच काम और ए एक दिन में चार काम करता होगा। अब देखना थोड़ा सा ध्यान से, क्वेश्चन ने कहा है उन सभी ने तीन दिनों तक एक साथ मिलकर काम किया। अच्छा एक बात मुझे बताओ, क्या कोई मुझे टोटल काम बता सकता है कि टोटल काम कितना रहा होगा, टोटल वर्क कितना रहा होगा? तो आप कहेंगे भैया ए उस काम को 30 दिनों में पूरा कर सकता है, जबकि ए एक दिन में चार कार्य करता है, तो 30 दिनों में उसने 120 कार्य कर दिया होगा। ये हो जाएगा बेटा टोटल कार्य। अब उसने कहा है कि उन सभी ने तीन दिनों तक एक साथ मिलकर काम किया, तो तीनों मिलेंगे तो एक दिन में कितना काम, पंद्रह काम, तो तीन दिन में कितना काम कर देंगे, पैंतालीस काम। अगर 45 काम हो चुका है तो बचा कितना होगा, बचा जो होगा वो पिछहत्तर काम बचा होगा, हाँ या ना? ये पिछहत्तर काम किससे कराना है, बचा हुआ काम अकेले बी कितने समय में पूरा करेगा, तो बी एक दिन में पांच काम, तो पिछहत्तर काम कितने दिन में हो जाएगा, पंद्रह दिन में मामला सेट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। आंसर दिन में आएगा अगर यहां दिन दिया हुआ है, अगर यहां घंटे दिया होता तो आंसर जो आता वो घंटे में आता। क्या ये बात क्लियर हो गई? क्या ये बात क्लियर हो चुकी है मेरे दोस्त? बहुत शानदार, बहुत शानदार। तो मेरे साथी आप यहां से सबसे पहले रेशो को निकालेंगे। रेशो को निकालने के बाद जैसा क्वेश्चन कहता जा रहा है वैसे आप लोग करते चले जाएंगे, ठीक है। 120 कहां से आया? 120 यहां से आया मेरे दोस्त। उसने शुरू वाली लाइन में ही बोला है कि ए उस काम को 30 दिन में कर सकता है। तो अगर आपको पता है कि ए की एफिशिएंसी चार है, ए एक दिन में चार कार्य करता है, तो 30 दिन में कितना कार्य करेगा, क्योंकि उसने 30 दिन में काम खत्म किया है, तो टोटल कार्य 120 आएगा आएगा। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। आगे बढ़े, चलिए हाँ अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बिल्कुल ऐसा ही क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ी सी कैलकुलेशन ज्यादा, थोड़ी सी कैलकुलेशन ज्यादा। बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। ए एक निश्चित कार्य को 40 दिन में पूरा कर सकता है। ए जो है वो एक निश्चित कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकता है, तो आप कहेंगे 40 दिनों में कर सकता है। बी ए से 25% अधिक कुशल है। बी जो है वो ए से 25% अधिक कुशल है। 25% अधिक कुशल होने का मतलब है एक बटे चार। कौन कुशल है? बी। किससे? ए से। ए अगर चार काम करता है तो बी एक ज्यादा, क्या बी जो है वो पांच काम करता होगा? हो गया 25% अधिक कुशल।
आगे क्या कह रहा है, सी जो है वो बी से 28% अधिक कुशल है। 28% की क्या कोई मुझे फ्रैक्शन बताएगा? तो आप कहेंगे सात बटे पच्चीस होगी। सी जो है वो बी से 28% अधिक कुशल है, यानी बी अगर 25 काम करता है तो इससे 28% ज्यादा यानी 7 ज्यादा, तो सी जो है वो 32 काम करता होगा। कोई दिक्कत नहीं है। अब देखना मेरी बात को समझना, यहां काटना सीख लो बेटा, यहां भी काटना आएगा। पड़ोसी कौन 5 है, पड़ोसी कौन 25 है। आप लोग एक चीज देख रहे होंगे तीनों रेशो में, अगर 5 से तीनों रेशो को काटता हूं तो 5 से यहां एक बार कटेगा, 5 से यहां एक बार कटेगा, 5 से यहां 5 बार कट जाएगा। क्या 5 से मैं तीनों रेशो में संख्या काट सकता हूं? अगर कोई ऐसी संख्या है जो तीनों में मौजूद है, जो एक ही संख्या से कट सकती है, तो आप उसे काट दीजिए, ठीक है। अब आप यहां मुझे बताइए ये एक दिन में कितना कार्य करेगा? 5 चौक 20। ये एक दिन में कितना कार्य करेगा? 25 कार्य, और ये एक दिन में 32 कार्य करेगा। क्या ये बात क्लियर है? अगर मैं आपसे टोटल काम पूछता हूं, भाई टोटल काम कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे क्वेश्चन ने कहा है एक निश्चित कार्य को 40 दिन में पूरा कर सकता है। ए एक दिन में 20 कार्य करता है तो 40 दिन में इसने 800 काम किया होगा, यानी टोटल जो काम है वो 800 है। ये बात आपको समझ में आ चुकी है, ठीक है। अब आगे बढ़िएगा। क्वेश्चन कह रहा है कि एक साथ वे 5 दिनों तक काम करते हैं, जब तीनों मिलेंगे तो दोस्त कितना काम करेंगे एक दिन में? 5 और 2 7 होगा, और 3 2 5 2 7, 77 काम एक दिन में, तो 5 दिन में कितना कर देंगे? 7 पंजे 35 को 5 हासिल 3, 7 पंजे 35 और 3 38 हो जाएगा। तो उसने कहा है बी द्वारा शेष काम कितना रहेगा। अगर 5 दिन में 385 काम हो चुका है तो उस 385 को घटा दो, शेष काम कितना बचा होगा? 10 में से 5 गए 5, 9 में से 8 गया 1, 7 में से 3 गया 4, क्या 415 काम बचा होगा? ये किससे कराना है? बी से कराना है। तो बी एक दिन में 25 कार्य तो 415 कार्य कितने दिन में कर देगा? तो आप कहेंगे पांच अट्ठे चालीस, पांच तिया पंद्रह, पांच पंजे पच्चीस, और तिरासी बटे पांच का मतलब ही ए ऑप्शन होता है। 16 पंजे अस्सी, अस्सी और 3 83 हो जाएगा, है ना। बड़ा ही शानदार क्वेश्चन था, मुश्किल क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं था। अगर क्वेश्चन मुश्किल लग रहा है तो दोस्त कॉन्सेप्ट में कमी है, है ना, कॉन्सेप्ट में फिर कमी है। एक जैसे दोनों क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं, फटाफट से 14 का जवाब दीजिए, क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। मैंने कल भी आप लोगों को बताया था कि अगर, अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट आता है तो उसको आप नोट कर लिया करो।
कि भैया बस मुझे यही क्वेश्चन दोबारा करना है, ठीक है। हाँ, कैलकुलेशन बड़ी थी, कैलकुलेशन बड़ी लानी पड़ी, क्योंकि आप जब एग्जाम से पहले तो ये करते हो जी कैलकुलेशन इतनी बड़ी क्यों लाते हो, ऐसे नहीं आता है, टाइम लग रहा है, ये लग रहा है, वो लग रहा है। लेकिन जब एग्जाम हॉल में कैलकुलेशन देखने को मिलती है तब हम लोगों को ही आप सुना रहे होते हो ये छोटी छोटी कैलकुलेशन वाले करा दिए, तब यहाँ बड़ी कैलकुलेशन वाले पूछ लिए हैं। आप ये नहीं देखते कि जब बड़ी कैलकुलेशन का सवाल आता था तो तब मैं हट जाता था क्वेश्चन से। चलिए देखिए, ए किसी कार्य को 60 दिन में, मैंने कल भी बताया था बेटा, रिवीजन करने के उद्देश्य से ही आना, सीखने के उद्देश्य से मत आना कि सीखना है मुझे और इसी क्लास से पंद्रह बटे पंद्रह लाने, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। पहले पढ़ चुके हो तो क्लास में मौजूद रहना, नहीं तो बहुत सारी चीजें समझ में नहीं आएंगी, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। ए किसी कार्य को 60 दिनों में पूरा कर सकता है, लिख दिया, वह इस पर 15 दिनों तक काम करता है। ध्यान से सुनना बेटा, ऐसे क्वेश्चन को करने का एक आसान सा फंडा आप लोगों को बताता हूं, या इसे मिटाइए। अगर ए उस कार्य को करता है तो कितने दिन में काम खत्म कर सकता है, तो आप कहेंगे 60 दिनों में काम खत्म कर सकता है। वह इस पर 15 दिन तक काम करता है, यानी 60 में से 15 दिन उसने काम किया, तो काम कितने दिन का बचा हुआ है, तो आप कहेंगे जी ए का 45 दिन का काम अभी बचा हुआ है। बचा हुआ है या नहीं भाई, 60 दिन में काम खत्म कर सकता है, केवल उसने 15 दिन अभी काम किया है, तो ए का 45 दिन का काम अभी बचा हुआ है। और फिर बी अकेले शेष कार्य को 48 दिन में पूरा कर देता है। अच्छा एक बात बताइए, शेष कार्य कौन सा? ए का जो 45 दिन का कार्य बचा हुआ है उसे बी कितने दिन में निपटा देता है, तो आप कहेंगे उसे बी 48 दिन में खत्म कर देता है। यही तो वो कहना चाह रहा है। तो मेरे दोस्त यहां से बस आप इफिशियंसी निकाल लो, क्वेश्चन खत्म हो चुका है। आप यहां से कहेंगे 48 बटे पैंतालीस यानी कि 16 बटे पंद्रह आ जाएगा। ए एक दिन में 16 कार्य करता है और बी एक दिन में 15 कार्य करता है, ठीक है। अगर ए किसी कार्य को पूरा 60 दिन में कर देता है तो एक दिन में 16 कार्य, तो 60 दिन में क्या टोटल कार्य जो है वो 960 आ जाएगा। तो अब क्वेश्चन ने पूछा क्या है, ये टोटल वर्क आपके सामने आ चुका है। ये बेटा इफिशियंसी होती है हमेशा, याद रखना, ये कार्य क्षमता होती है। तो अगर टोटल कार्य 960 आ रहा है तो उसने कहा है ए और बी मिलकर उसे कितने समय में पूरा करेंगे। ए और बी अगर मिलेंगे तो टोटल एक दिन में 31 कार्य, तो 960 कार्य कितने दिन में। तो यहां से काटा पीटी मचाएंगे, इकतीस तिया तिरानवे होते हैं, तीन बचेगा नहीं डिवाइड होगा, जीरो लगा लेंगे, है होगा क्या, नहीं होगा मेरे दोस्त। तो यहां क्या हो जाएगा, इकतीस तिया तिरानवे नौ सौ तीस और नौ सौ तीस यहां तीस बच जाएगा, तो तीस सही। ओहो वैसे ही आंसर दे रखा है भाई साहब, करने की आवश्यकता नहीं है। ऑप्शन नंबर वन।
ऑप्शन नंबर वन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्या बात समझ में आ गई? जो भाग गया, जो डर गया, सो मर गया, है ना? डरना नहीं है क्वेश्चन को देख के बेटा, बहुत आसान सी चीज है। अब आप मुझे ये बताइए कि आपको इतनी बात समझ में नहीं आई कि अगर 60 दिनों में एक किसी काम को करता है और 15 दिन उसने काम किया है तो अभी एक का 45 दिन का काम बचा होगा, और ए का जो 45 दिन का काम बचा है उसे बी 48 दिन में कर देता है, तो क्या इन दोनों को बराबर लिख देंगे? यहां से इफिशियंसी निकाल दी, यहां से टोटल काम निकाल दिया, दोनों मिलके करेंगे तो कितने दिन में निपटा देंगे? क्वेश्चन खत्म, पैसा हजम। ठीक है, चलिए बहुत शानदार, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बड़ा शानदार क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, उतना ही शानदार जवाब भी आप लोगों के लिए तैयार है। बस ये समझ लेना कि जो कार्यक्षमता का अनुपात होता है, जो कार्यक्षमता का अनुपात होता है वही वेजेस का रेशो होता है, वही मजदूरी का अनुपात होता है। यानी कि उतनी जितनी उसे मजदूरी मिलती है उसी रेशो में उसने काम किया होगा, या जिस रेशो में उसने काम किया होगा उसी रेशो में उसे मजदूरी मिलेगी। बस ये चीज याद रख लेना। क्वेश्चन पढ़ो फटाफट, बताएंगे। टोटल वर्क गलत नहीं था, टोटल वर्क गलत नहीं था मेरे दोस्त। एक किसी कार्य को 60 दिन में करता है, एक दिन में 16 काम तो 60 दिन में 960 ही तो करेगा। ऐसे मत बोला करो डायरेक्टली गलत था, है ना। बताइए, देख लेना लास्ट तक, ये तो बच्चे बहुत कम हो जाएंगे, है ना, 3000 ही रह जाएंगे, कंपटीशन तो है ही नहीं। क्वेश्चन कहना चाह रहा है भाई पी और क्यू ने एक साथ काम पूरा किया और उन्हें क्रम से 1080 और 1440 का भुगतान किया गया। पी और क्यू को, इसे कितने का भुगतान किया? 1080, और इसे कितने का भुगतान किया? 1440। क्या कोई मुझे बता सकता है इनकी मजदूरी का अनुपात क्या होगा? 12 से काटा 9 बार 12 से, क्या इनकी मजदूरी का अनुपात जो होगा वो 3-4 का होगा? यानी ए को मिलने वाली मजदूरी 3 है और बी को मिलने वाली मजदूरी 4 है, और जो उनकी मजदूरी का अनुपात होता है क्या वही कार्यक्षमता का अनुपात होता है? यानी कि ए की कार्यक्षमता 3 है और बी की कार्यक्षमता जो है वो 4 है। क्वेश्चन ने कहा यदि पी पूरे कार्य को 20 दिन में कर सकता है तो बेटा टोटल कार्य निकाल लो। अगर पी एक दिन में 3 कार्य तो 20 दिन में कितना कार्य कर देगा? तो क्या टोटल कार्य जो है वो 60 कार्य है, हाँ या ना? तो क्वेश्चन ने कहा है उन्होंने एक साथ मिलकर कार्य को कितने समय में पूरा किया, तो जब दोनों साथ मिलेंगे तो एक दिन में 7 कार्य, तो 60 कार्य कितने दिन में? बेटा मिक्स्ड में कन्वर्ट कर लो, सात अट्ठे छप्पन और चार साठ हो जाएगा, यानी आठ सही चार बटे सात इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। Option number D is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, फटाफट बताइए। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है, बड़ा लाजवाब क्वेश्चन है मजदूरी का। जल्दी से बताइए भाई क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। <laughs> लोकेंद्र जी कह रहे हैं सर ऐसे मत बोला करो गुरुजी, आपके कहने से कंपटीशन बढ़ जाता है। नहीं बोलूंगा भाई, आपकी तो हर एक बात सराखों पर है। हाँ उनको आता है तब जा रहे हैं, ये बात बिल्कुल सहमत हूँ, इस बात से आपकी बिल्कुल सहमत हूँ कि उनको आता होगा तब वो जा रहे हैं। ठीक है, खुश, आप खुश रहो बस लास्ट टाइम पे। क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, समीर और पुनीत एक कार्य को क्रम से 10 दिन और 15 दिन में पूरा कर सकते हैं। समीर जो है एक कार्य को 10 दिन में कर सकता है और पुनीत जो है उस कार्य को 15 दिन में पूरा कर सकता है। इस कार्य के लिए 4500 रुपए की धनराशि आवंटित की गई थी, यानी 4500 रुपए उसे देने थे इस काम के लिए। समीर और पुनीत ने 3 दिन तक एक साथ मिलकर कार्य करने के बाद अशोक को कार्य में शामिल कर लिया। 10 और 15 का एलसीएम कितना आएगा, 30 आएगा। ये समीर एक दिन में 3 कार्य और पुनीत एक दिन में 2 कार्य। अगर मैं कहूं कि टोटल एक दिन में 5 कार्य हुआ है और वो कितने दिन तक काम करते हैं, 3 दिन तक एक साथ मिलकर काम करते हैं, तो इन्होंने 15 काम निपटा दिया होगा। ठीक है भाई, अशोक को भी शामिल कर लिया, कार्य कुल 5 दिनों में पूरा हुआ, 3 दिन तो यही हो चुके थे, 30 में से 15 काम भी हो चुका है। सुनील भी है, पुनीत भी है, अब अशोक भी है, और शेष कार्य कितना बचा हुआ है, 15। भाई 30 में से 15 गया तो 15 कार्य बचा हुआ है। टोटल दिन जो है वो 5 दिन लगे हैं, तो 3 दिन यहां हो चुके हैं, तो क्या 2 दिन में ये काम खत्म हो गया होगा, यानी तीनों मिलके एक दिन में 7.5 काम करते होंगे, हाँ या ना। तो अगर मैं सुनील की कार्य क्षमता पूछूं तो सुनील एक दिन में 3 कार्य करता है। अगर मैं पुनीत की कार्य क्षमता पूछूं तो ये 2 कार्य करता है। 3 और 2 5 काम 7.5 हुआ है, तो अशोक क्या एक दिन में 2.5 कार्य करता होगा, 3 और 2 5 और 2.5 7.5 आ जाएगा। अब क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन कहना चाह रहा है भाई अशोक को भुगतान की गई राशि कितनी है, वो आपसे ये पूछना चाह रहा है। सबसे पहले तो ये आप लोग ध्यान रखना कि पैसे जो मिलते हैं वो काम के पैसे मिलते हैं। ठीक है भाई, 30 काम के पैसे कितने मिले हैं, 30 काम के 4500 रुपए मिले हैं, टोटल काम के 4500 रुपए मिले हैं, तो एक काम के पैसे कितने हो जाएंगे, 150 रुपए हो जाएंगे। अब ये देख लो कि अशोक ने काम कितना किया है।
अशोक एक दिन में ढाई कार्य करता है और केवल ये अशोक दो दिन कार्य करता है, तो क्या ढाई दूनी इसने केवल पांच कार्य किया होगा? अगर एक दिन में डेढ़ सौ काम करता है तो पांच दिन में अशोक कितना काम कर देगा? क्या इसके हिस्से में जो है वो साढ़े सात सौ रुपए आएंगे? साढ़े सात सौ इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। पंद्रह सौ वालों, पंद्रह सौ वालों, मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि आप आंसर कैसे दे रहे हैं। अब सारे आंसर बदल देंगे एकदम। जितने भी लोगों ने पंद्रह सौ दिया था अब एक का भी पंद्रह सौ नजर नहीं आएगा, सारे लोग आंसर दे देंगे, आंसर बदल देंगे भाई पंद्रह सौ की जगह। हाँ ढाई कैसे निकाला ये पूछो ना कि ढाई कैसे निकाला है, ये कहने तो उल्टा अंगूठा ही दिखा दिया वहां से। <laughs> भाई सच में है ना, सच में यही होना चाहिए कि पेपर कितना ही नजदीक हो, भाई हम मस्त मौला आदमी है, हम मस्त मौला आदमी हैं और हम ऐसे ही जवाब देंगे। हाँ मैं बताता हूँ ना, अब कमेंट करना <laughs> कमेंट करना बंद करोगे तभी तो बताऊंगा। देखो समीर जो है किसी काम को दस दिन में करता है और पुनीत जो है किसी काम को पंद्रह दिन में करता है। दोनों का एलसीएम तीस कार्य आएगा, ये एक दिन में तीन कार्य, ये एक दिन में दो कार्य, दोनों मिलके पांच कार्य एक दिन में, तीन दिन तक सात कार्य करते हैं तो पंद्रह काम खत्म हो जाता है। अब तीन दिन बाद इन्होंने अपने साथ अशोक और जोड़ लिया है, जो शेष कार्य बचा था, तीस में से पंद्रह गया तो पंद्रह कार्य शेष बचा है, वो टोटल कार्य पांच दिन में पूरा हो जाता है। कार्य कुल पांच दिन में पूरा हुआ तो तीन दिन तो पहले बीत चुके थे, यानी बचा हुआ कार्य जो होगा वो दो दिन में खत्म हो गया होगा, तभी तो टोटल कार्य पांच दिन में होगा। तो अगर शेष कार्य दो दिन में तो एक दिन में तीनों ने साढ़े सात काम किया होगा। अगर सुनील जो समीर जो है एक दिन में तीन काम करता है, पुनीत एक दिन में दो काम करता है, दोनों मिलके पांच काम करेंगे, लेकिन काम साढ़े सात हुआ है तो ये जो अशोक है ये ढाई कार्य करेगा, पांच और ढाई तभी तो साढ़े सात होगा, यानी कि अशोक जो है एक दिन में ढाई कार्य करता है, ये तो पता चल गया। अच्छा एक बात बताइए, टोटल काम के कितने रुपए मिले हैं? पैंतालीस सौ, तो एक काम के कितने रुपए मिलेंगे? डेढ़ सौ। तो ये निकाल लो अशोक ने काम कितना किया है। अगर मैं आपसे कहूं कि अशोक एक दिन में ढाई कार्य करता है और अशोक केवल दो दिन के लिए जुड़ा है, तो क्या अशोक ने पांच कार्य किया होगा? अगर मैं कहूं एक काम का डेढ़ सौ रुपए तो पांच कार्य, पांच कार्य का क्या हो जाएगा? साढ़े सात सौ रुपए हो जाएगा। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने आपकी सेवा में हाजिर है, क्वेश्चन नंबर सत्रह। फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब।
बेटा पैसे जो मिलते हैं ना वो काम के मिलते हैं, टोटल काम के नहीं, पैसे जो मिलते हैं हमने कितना काम किया है। अगर मैं बाद में जुड़ा हूं और काम कम कर रहा हूं तो बेटा पैसा तो कम ही मिलेगा, थोड़ा प्रैक्टिकली सोचो। एक तो बाद में जुड़ा हूं, काम कम कर रहा हूं तो पैसा भी कम मिलेगा। पैसा जो एक्चुअल में मिलता है वो पैसा काम का मिलता है, इसीलिए मैंने उसका दो दिन का काम निकाला था। ठीक है, चलिए फटाफट मुझे बताइए क्वेश्चन नंबर सत्रह का क्या हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? यदि एक परिवार में 24 दिनों के लिए चीनी की खपत 6 किलो है तो 18 दिनों के लिए चीनी की खपत कितनी होगी, वो आप लोगों से ये पूछना चाह रहा है। फटाफट बताइए। 24 दिनों के लिए एक परिवार है, 24 दिनों के लिए चीनी की खपत कितनी है, 6 किलो है, तो 18 दिनों के लिए चीनी की खपत कितनी हो जाएगी, वो आपसे ये पूछना चाह रहा है। खपत जो होती है हमेशा नीचे लिखी जाती है, है ना। तो आप गुणा करिए, 24 की गुणा x में करिए 24x हो जाएगा, और 18 की गुणा 6 में करिए, यहां ये आ जाएगा। अब 24 इधर गुणा में है, इधर आके भाग में आएगा, तो 6 चौक 24 हो जाएगा। दो से काटोगे 9 बार, दो से काटोगे दो बार, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, साढ़े चार किलो आ जाएगी। X की वैल्यू कितनी आ जाएगी, साढ़े चार किलो। इस क्वेश्चन का जवाब आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, इस फॉर्मूले को हमेशा याद रखना, M one D one H one upon W one is equal to M two D two H two upon W two. अगर कार्य की बात होती है, अगर खपत की बात होती है, अगर यूज करने की कोई वस्तु की बात होती है, तो वो हमेशा नीचे लिखी जाती है। तो आप देखेंगे 24 दिन, दिन तो ऊपर लिखा जाएगा, 24 दिन में चीनी की खपत 6 किलो होती है, तो 18 दिन में चीनी की खपत कितनी होगी, ये आपसे पूछना चाह रहा है। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है बेटा। इन क्वेश्चंस को तो आप लोग कर देंगे आराम से। कैसे करेंगे सुनिएगा थोड़ा सा। क्वेश्चन ने क्या कहा है? क्वेश्चन ने कहा है कि छह पुरुष या दो महिलाएं, या का मतलब मैंने बहुत प्यार से समझाया होगा कि या का मतलब होता है काम को अलग-अलग करना। छह पुरुष काम करें या फिर दो महिलाएं काम करें या फिर चार लड़के काम करें, किसी काम को सतहत्तर दिन में पूरा कर देते हैं। यानी दो महिला भी सतहत्तर दिन में पूरा कर देंगी और अगर चार लड़के लगते हैं तो वो भी सतहत्तर दिन में पूरा कर देंगे। तो यहां से मेरे दोस्त आप लोग इनकी कार्यक्षमता निकाल लीजिए। कैसे निकालेंगे? अगर आप P की यानी एक पुरुष की कार्यक्षमता निकालना चाहते हैं तो P के कोफिशिएंट को छुपा दीजिए, M के और L के कोफिशिएंट की गुणा कर दीजिए, दो चौक आठ हो जाएगा।
अगर आप m की वैल्यू निकालना चाहते हैं तो m के कोफिशिएंट को छुपा दीजिए, छह की गुणा चार में करेंगे चौबीस हो जाएगा। अगर आप L का कोफिशिएंट निकालना चाहते हैं तो इसकी वैल्यू को छुपा दीजिए, छह दूनी बारह हो जाएगा। अगर आप यहां से देखेंगे चार से काटेंगे चार दूनी आठ होगा, चार छिंग चौबीस होगा और चार तिया बारह हो जाएगा। क्या ये आपके सामने आ चुका है? तो ये जो होगी ये इफिशियंसी का रेशो हो जाएगा। अब देखना ध्यान से, अब हमें निकालना है टोटल वर्क। अगर आप देखोगे तो छह पुरुष किसी काम को सतहत्तर दिन में करते हैं। अगर एक पुरुष एक दिन में दो काम करता है तो छह पुरुष एक दिन में बारह काम करेंगे, और वो काम सतहत्तर दिन में करते हैं तो क्या टोटल कार्य ये हो जाएगा आपके सामने? यानी अगर टोटल कार्य आपसे पूछा जाता है तो वो बारह गुणा सतहत्तर हो जाएगा। अब क्वेश्चन ने पूछा क्या है? क्वेश्चन ने कहा है एक पुरुष, एक महिला और एक लड़का मिलकर उसे कितने दिन में पूरा करेंगे। तो भाई जब तीनों मिलेंगे तो एक दिन में कितना काम, छह और तीन नौ और दो ग्यारह हो जाएगा। तो एक दिन में ग्यारह काम, तो इतना काम कितने दिन में हो जाएगा? तो आप कहेंगे ग्यारह सत्ते सतहत्तर। क्या क्वेश्चन का जवाब चौरासी दिन हो जाएगा? क्या क्वेश्चन का जवाब जो है वो चौरासी दिन हो जाएगा? तो ऐसे क्वेश्चन को करने का तरीका यह होता है, दिमाग में सेट होना चाहिए कि सबसे पहले इफिशियंसी निकालनी होगी और इफिशियंसी के जस्ट अगला टोटल वर्क निकालना होगा। टोटल वर्क निकालने का तरीका है, कोई सी भी इक्वेशन में यहां से वैल्यू उठा के रख दीजिए, आपके सामने टोटल कार्य निकल के आ जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई? हाँ, रिपीट कर देता हूं मैं इस क्वेश्चन को, थोड़ा सा टाइम चेंज हुआ है। ठीक है, समझिएगा क्या कहना चाह रहा है। छह पुरुष, मैंने छह पुरुष लिख दिया, या फिर, या फिर का मतलब इज इक्वल टू लगा दिया, दो महिलाएं, दो महिलाएं लिख दिया, या फिर चार लड़के किसी काम को सतहत्तर दिन में कर सकते हैं। ये भी सतहत्तर दिन में, ये भी सतहत्तर दिन में, ये भी सतहत्तर दिन में। मैंने रेशो निकाला, सतहत्तर से कट गया मामला सारा। अब देखिए, अगर मुझे पुरुष की वैल्यू निकालनी है तो इन दोनों की गुणा कर दीजिए, आठ आ गई। महिला की वैल्यू निकालनी है तो इन दोनों की गुणा कर दीजिए, चौबीस आ गई। अगर लड़के की वैल्यू निकालनी है तो इन दोनों की वैल्यू गुणा कर दीजिए, बारह आ गया। जब मैंने रेशो निकाला तो दो छह तीन आ गया। ये इफिशियंसी आ जाती है। अब किसी भी इक्वेशन में वैल्यू पुट कर लो, एक पुरुष एक दिन में दो काम करता है तो छह पुरुषों ने बारह काम किया होगा एक दिन में, तो सतहत्तर दिन में काम पूरा करते हैं, टोटल कार्य ये आ चुका है। और टोटल कार्य कराना किससे है? इन तीनों को मिला के कराना है। तो ये तीनों मिलेंगे तो एक दिन में ग्यारह काम करेंगे, तो इतना काम कितने दिन में कर देंगे? चौरासी दिन में कर देंगे। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, फटाफट बताएंगे भाई क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब।
या का मतलब काम अलग अलग होता है, और का मतलब मिलकर काम कर रहे हैं। कोई दिक्कत नहीं है अनिल चौहान मेरे भाई, कोई दिक्कत नहीं है। फटाफट बताइए क्या कहना चाह रहा है भाई क्वेश्चन। हाँ बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब। एक बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, देखिए। N प्लस पंद्रह व्यक्ति प्रत्येक प्रतिदिन नौ घंटे काम करके आठ दिन में किसी कार्य का छत्तीस परसेंट पूरा कर सकते हैं। कितने व्यक्ति हैं? N प्लस पंद्रह व्यक्ति हैं। N व्यक्तियों की संख्या ये है। प्रतिदिन कितने घंटे काम करते हैं? नौ घंटे काम करते हैं। कितने दिन में काम खत्म कर देते हैं? आठ दिन में काम। M one D one H one upon W one, कार्य कितना कर देते हैं? छत्तीस परसेंट कर देते हैं। सौ परसेंट में से छत्तीस परसेंट यहां कार्य हो चुका है। आगे बढ़िए, N प्लस नाइन व्यक्ति, यानी दूसरी तरफ व्यक्तियों की संख्या कितनी है? तो आप कहेंगे N प्लस नाइन व्यक्ति हैं। शेष कार्य, जब छत्तीस परसेंट कार्य हो चुका है तो शेष कार्य कितना बचा होगा? चौसठ परसेंट बचा होगा। बीस दिन में पूरा कर सकते हैं। व्यक्ति दिनों की संख्या बीस है, तो यदि उनमें से प्रत्येक प्रतिदिन सात घंटे, व्यक्तियों की संख्या कितनी, ओ घंटों की संख्या कितनी है? सात, तो उसने n की वैल्यू हमसे पूछी है। अब बेटा यहां से केवल और केवल कैलकुलेशन बचती है। काटापीटी मचाओगे क्या? मचा देते हैं। परसेंट से तो परसेंट उड़ा दो, नौ से उड़ाओगे चार बार, चार से उड़ाओगे दो बार, ठीक है भाई। दो से उड़ाओगे कितनी बार? दस बार, ठीक है मेरे दोस्त। दो से उड़ाओगे पांच बार, दो से उड़ाओगे बत्तीस बार। कोई दिक्कत? तो आप कहेंगे कोई दिक्कत नहीं है। बत्तीस की गुणा एन में करेंगे, बत्तीस एन आएगा, प्लस पंद्रह की गुणा बत्तीस में पंद्रह दूनी तीस को जीरो हासिल तीन, पंद्रह तिया पैंतालीस और तीन अड़तालीस हो जाएगा। सात पंजे पैंतीस की गुणा एन में तो पैंतीस एन आएगा, और प्लस पैंतीस की गुणा नौ में करेंगे, पैंतीस की गुणा नौ में नौ पंजे पैंतालीस को पांच हासिल चार, नौ तिया सत्ताईस और चार इकतीस हो जाएगा, ठीक है। प्लस का तीन सौ पंद्रह इधर आके माइनस का तीन सौ पंद्रह हो जाएगा। दस में से पांच गए पांच, सात में से एक गया चार, एक सौ पैंतालीस, सात में से एक गया छह, दस में से पांच गए पांच, सात में से एक गया छह हो जाएगा, चार में से तीन गया एक। ये बत्तीस एन प्लस का है, इधर आके माइनस का हो जाएगा। पैंतीस में से बत्तीस गया तो तीन एन बचेगा, तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? तीन यहां रख दीजिए, तीन पंजे पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह, तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? पचपन। इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे दोस्त? पचपन इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए, बहुत शानदार, बहुत शानदार। पहले सब बावन दे रहे थे और आंसर में परिवर्तन तो आप एकदम से कर देते हो। क्वेश्चन नंबर बीस।
क्वेश्चन नंबर 20, यानी एक घंटे में 20 क्वेश्चन का एवरेज आएगा। चलिए भाई, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। एक बेहतरीन क्वेश्चन, काम हमेशा नीचे लिखा जाता है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि 10 महिलाओं को एक कार्य पूरा करने में 16 दिन लगते हैं। अच्छा एक बात बताओ, 10 महिलाओं को एक कार्य को पूरा करने में कितने दिन का समय लगता है? 16 दिन का समय लगता है, जिसे 6 पुरुष 8 दिन में पूरा कर सकते हैं। जिसे 6 पुरुष जो है वो कितने दिन में? 8 दिन में। तो बेटा कुछ कट सकता है तो काट दो, 8 दूनी 16 होगा, 2 से काटेंगे तो 3 बार कटेगा, कट जाएगा क्या? समझिए। अगर पुरुषों को इधर लेके आऊंगा तो ये भाग में हो जाएगा, महिला और पुरुषों का अनुपात कितना हो जाएगा, इधर 3 है और इधर से ये जाएगा तो 10 आ जाएगा। क्या दोनों की इफिशियंसी आप लोगों के सामने आ चुकी है? मैंने आप लोगों को बताया होगा कि इफिशियंसी के जस्ट बाद हम टोटल कार्य निकालते हैं, यानी टोटल वर्क हम लोग निकाल रहे होते हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, पहले टोटल वर्क निकाल लो। अगर एक महिला 3 काम करती है तो 10 महिलाओं ने 30 काम किया होगा एक दिन में, 16 काम, 16 दिन में काम खत्म कर देती है, तो क्या टोटल कार्य 480 होगा? क्या ये बात आपके समझ में आ चुकी है? अगर एक महिला एक दिन में 3 काम तो 10 महिला एक दिन में 30 काम, तो 16 दिन में काम खत्म किया है, यानी काम जो रहा होगा वो 480 काम रहा होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन ने कहा है यदि 12 पुरुषों ने कार्य करना शुरू किया, एक पुरुष कितना काम करता है, 10 काम करता है, तो 12 पुरुष कितना काम करेंगे एक दिन में? एक दिन में 120 कार्य करेंगे। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, और 2 दिन बाद 6 पुरुष कार्य छोड़ देते हैं, तो 2 दिन तक इन्होंने कर दिया 240 कार्य कर दिया। अब जो है 6 पुरुषों ने छोड़ दिया तो 6 ही पुरुष रह गए अब, और एक दिन में 10 कार्य करते हैं तो अब एक दिन में 60 कार्य होता है। ठीक है भैया, उसने कहा है और 5 महिलाएं उनके साथ जुड़ जाती हैं, अगर एक महिला 3 काम तो 5 महिला 15 काम, यानी एक दिन में जो होगा वो अब 75 कार्य हुआ होगा। कितना कार्य? एक दिन में 75 कार्य हुआ होगा। अच्छा, काम बचा कितना है? 480 में से 240 काम हो चुका था, तो क्या 240 काम बचा हुआ है? अब आगे क्या कह रहा है, 5 महिलाएं उनके साथ शामिल हो जाती हैं तो कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा, वो आपसे ये पूछना चाह रहा है। एक दिन में 75 काम तो 240 कार्य कितने दिन में हो जाएगा? काटा पीटी मचाओ, 5 चौक 20 होगा, और पाँच अट्ठे चालीस होगा, पाँच से काटेंगे पंद्रह बार कटेगा, तीन से काटेंगे सोलह बार कटेगा, तीन से काटेंगे पांच बार। कितने बच्चे सोलह बटे पांच आंसर दे रहे हैं? कितने बच्चे सोलह बटे पांच? वाकई में लाजवाब हो आप लोग, कि वाकई में लाजवाब हो। शेष कार्य सोलह बटे पांच दिन में हुआ है। बेटा पहले कितने दिन कार्य कर दिया था? दो दिन पहले कार्य कर दिया था, तो टोटल कार्य जो हुआ होगा वो छब्बीस बटे पांच दिन में हुआ होगा। टोटल कार्य छब्बीस बटे पांच दिन में हुआ होगा, ना कि सोलह बटे पांच दिन में। वो शेष कार्य नहीं पूछ रहा है, वो कह रहा है कार्य कितने दिनों में पूरा हो जाएगा, वो टोटल कार्य की बात करना चाह रहा है। बदल दो बहुत जल्दी, है ना। <laughs> पहले दे रहे थे सोलह बटे पांच, सोलह बटे पांच, छब्बीस बटे पांच होगा वो टोटल। पहले भी तो दो दिन कार्य हो चुका है, तो सोलह बटे पांच तो शेष कार्य को पूरा करने में लगेंगे और इसमें दो दिन और जोड़ देंगे तब हमारे टोटल दिन निकल के आएंगे। ठीक है, ये बात समझ में आ गई? बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत लाजवाब। ठीक है भाई, चलिए रिपीट क्या करना है भाई, रिपीट मत कराओ बार बार, ऐसे तो दिक्कतबाजी हो जाएगी। दस महिला किसी काम को सोलह दिन में, छह पुरुष उसी काम को आठ दिन में। तो यहां से दोनों का एफिशिएंसी का रेशो निकाला, एक महिला एक दिन में तीन काम, एक पुरुष एक दिन में दस काम। टोटल काम निकाल लीजिए। अगर एक पुरुष एक दिन में दस काम कर, एक महिला एक दिन में तीन काम करती है तो दस महिलाओं ने तीस काम किया होगा। एक दिन में तीस काम तो सोलह दिन में टोटल काम चार सौ अस्सी है। उसने कहा है बारह पुरुषों ने काम करना स्टार्ट किया, एक पुरुष एक दिन में दस कार्य करता है तो बारह पुरुषों ने एक दिन में बीस कार्य किया होगा। दो दिन कार्य किया है तो दो सौ चालीस कार्य कर दिया होगा। अब छह पुरुष छोड़ के चले गए तो छह ही पुरुष बचे होंगे। एक पुरुष दस काम करता है तो छह पुरुष साठ काम करते होंगे। इनके साथ पांच महिलाएं और जुड़ जाती हैं, एक महिला तीन काम तो पांच महिला पंद्रह काम करेंगे, यानी पिछहत्तर काम एक दिन में होगा। तो बचा हुआ है दो सौ चालीस काम, क्योंकि चार सौ अस्सी में से दो सौ चालीस हो चुका था तो बचा दो सौ चालीस। अगर ये पिछहत्तर काम एक दिन में तो दो सौ चालीस कार्य कितने दिन में? सोलह बटे पांच दिन में। तो अगर उसने पूछा होता शेष कार्य कितने दिन में होगा तो जवाब सोलह बटे पांच होता। लेकिन अगर उसने पूछा है कि कार्य कितने दिनों में पूरा होगा, ना तो शेष लगाया है ना कुछ लगाया है, तो आप मान के चलेंगे कि वो पूरा कार्य आपसे पूछना चाह रहा है, वो पूरा कार्य आप लोगों से पूछना चाह रहा है। ठीक है, तो भैया ये दो दिन हमें और जोड़ने पड़ेंगे, छब्बीस बटे पांच इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। एक कह रहा जी आप मेल फीमेल लिखिए, कंफ्यूजन हो रहा है। अच्छा अंग्रेज जी आगे से लिख देंगे, वैसे तो आपको अंग्रेजी समझ में नहीं आती, इंग्लिश समझ में नहीं आती, वैसे मेल फीमेल लिखना चाह रहे हो। भैया क्या दिक्कत है, महिला और पुरुष में कोई दिक्कत है? है जी?
महिला और पुरुष में कोई दिक्कत आ रही है? फटाफट बताइए क्या होगा स्कूल इसका बिल्कुल सही जवाब। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है भाई, मैं नहीं खाऊंगा, ले लो इसे। क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? अब आप मुझे ये बताइए, पहले 20 में से स्कोर बता दीजिए, 20 में से स्कोर बता दीजिए, 20 में से क्या रहा आज आपका स्कोर? 20 में से क्या आपका जो है, कितने लोग ऐसे हैं, कितने लोग ऐसे हैं जिनका 16 से ज्यादा स्कोर है? 16 और 18 के बीच में, 18 से ज्यादा जो लोग हैं वो एकदम शानदार हैं, 16 से ज्यादा जो हैं वो एवरेज है, एवरेज से थोड़ा सा बढ़ के है, एक्सीलेंट और गुड की श्रेणी में रख सकता हूं। 18 वाले एक्सीलेंट हैं और एवरेज जो है वो गुड, एवरेज मतलब गुड की श्रेणी में रख सकता हूं 16 से ऊपर। आप कहोगे जी जो 16 से नीचे हैं भाग जाओ, रुक मत जाना, 16 से नीचे वाले भाग जाओ, है ना, ऐसा कैसे काम चलेगा इस कंपटीशन के दौर में, और 16 से कम मंजूर नहीं है बेटा। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि चार महिलाएं और सात पुरुष। बेटा बड़ा कैलकुलेटिव क्वेश्चन बन जाता है, लेकिन लाना इसलिए जरूरी था क्योंकि अभी एक शिफ्ट में एसएससी की एक शिफ्ट में पूछ लिया गया है, और जब एसएससी की एक शिफ्ट में पूछ लिया गया है तो मेरे दोस्त फिर पूछ सकता है आप लोगों से, ठीक है। बड़ा थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, समझना समझ में आसानी से आ जाएगा। सर उसका फोन आ रहा है, क्या करूं? <laughs> वाह मेरे शेर वाह। अब देखिए कितनी महिलाएं हैं, चार महिलाएं हैं, एम फोर महिला और सात पुरुष, पी फोर पुरुष। सात दिन में कुल इतने रुपए कमाते हैं। अगर सात दिन में इतने कमाते हैं तो एक दिन में कितना, सात से डिवाइड करो, सात एकम सात, चार बचेगा, सात छिंग बयालीस, क्या एक दिन में सोलह सौ चालीस रुपए कमाएंगे? यानी चार महिला और सात पुरुष मिलके एक दिन में सोलह सौ चालीस रुपए कमाते हैं। ये बात आपकी क्लियर हो चुकी है, ठीक है। जबकि दस महिलाएं और सत्रह पुरुष, कितनी महिलाएं? दस महिलाएं और कितने पुरुष? सत्रह पुरुष। एक दिन में कितना कमाते हैं? नौ दिन में इतने कमाते हैं तो एक दिन में कितने कमाएंगे? एक दिन में चार हजार चालीस कमाएंगे। बेटा नौ से डिवाइड कर दिया, नौ दिन में इतना तो एक दिन में कितना, इतना कमाएंगे। यहां तक का क्वेश्चन पढ़ने के बाद आगे क्वेश्चन मत पढ़ना, पहले जो सॉल्व करना है हर एक क्वेश्चन में वो मैं आप लोगों को बता देता हूं, ध्यान देना बेटा इस पे। दूसरा भी तरीका बताऊंगा, पहले सुन लो, मेथड को भी सुन लो।
जब भी आपको दो इक्वेशन दी हो तो एक वेरिएबल को बराबर करना होगा। यहां पांच की गुणा कर दीजिए, यहां दो की गुणा कर दीजिए। पांच चौक बीस महिलाएं, दस दूनी बीस महिलाएं कट जाएंगे क्या? तो आपने कहा बिल्कुल कट जाएगा। सात पंजे पैंतीस पुरुष हो जाएगा, बहुत शानदार, और सत्रह दूनी चौंतीस पुरुष हो जाएगा। यहां पांच की गुणा करेंगे, पांच जीरो जीरो, पांच चौक बीस को जीरो हासिल दो, छह पंजे तीस, दो बत्तीस को दो हासिल तीन, पांच एकम पांच और तीन आठ हो जाएगा। दो की गुणा यहां करेंगे तो आठ हजार अस्सी हो जाएगा, और जब घटाएंगे तो यहां आ जाएगा दस में से आठ गए दो बचेगा, एक बच जाएगा, यानी कि पैंतीस में से चौंतीस गया तो एक पुरुष बचेगा, और एक पुरुष जो है वो एक दिन में एक सौ बीस रुपए कमाता है। ये बात आपके सामने आ चुकी है। ठीक है भैया, अगर एक पुरुष एक दिन में 120 रुपए कमाता है तो सात पुरुषों ने कितना कमाया होगा? 840 रुपए कमाया होगा। और ये 840 प्लस में है, इधर जाके माइनस में हो जाएगा। तो चार महिलाओं ने कितना कमाया होगा भाई? चार महिलाएं यहां पर, तो 1640 में से 840 जाएंगे तो 800 रुपए कमाया होगा। यानी एक महिला एक दिन में 200 रुपए कमाती है, ये आपके सामने आ चुका है। ठीक है, अब सुनना, उसने कहा है 11 महिलाएं, एक महिला 200 तो 11 महिला 2200, और 9 पुरुष, एक पुरुष 120 तो 9 पुरुष 1080 कमाएंगे। दोनों मिलकर, दोनों मिलकर हो जाएगा बेटा 3280 रुपए एक दिन में। तो तेरह दिन में कितना कमाएंगे? आंसर आ जाएगा तेरह अट्ठे एक सौ चार को चार हासिल दस, तेरह दूनी छब्बीस और दस छत्तीस को छह हासिल तीन, तेरह तिया उनतालीस और तीन बयालीस हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? अब मैं आपको इसका एक शॉर्ट सा तरीका बताता हूं, लेकिन ये मत पूछना कि जी अगर ऐसे दो ऑप्शन लाई कर गए तो फिर कैसे क्वेश्चन को करेंगे, तो फिर भैया उसी लिए मैंने मेथड को सिखाया है। ठीक है, अब देखना क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। हाँ, ग्यारह महिलाएं और नौ पुरुष मिलकर, ग्यारह महिलाएं और नौ पुरुष मिलकर तेरह दिन में कितने रुपए कमाएंगे? तो अगर एक दिन में जितना आएगा उसकी गुणा तेरह में हमें करनी पड़ेगी, यानी आंसर जो आएगा वो तेरह का मल्टीपल आएगा। आंसर जो आएगा वो लास्ट में तेरह का मल्टीपल आएगा। और ऐसे क्वेश्चन में 99% आप लोगों को मल्टीपल एक ही ऑप्शन मिलेगा, लेकिन अगर एक से ज्यादा क्वेश्चन मिलते हैं, एक से ज्यादा ऑप्शन मिलते हैं, तो फिर आपको मेथड से जाना होगा। अगर इसमें देखते हैं तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, तीन बचेगा, तेरह दूनी छब्बीस, ग्यारह बचेगा, ये भी तेरह से कट रहा है भाई।
तेरह का मल्टीपल तो दोनों आ रहे हैं, ये भी तो आ रहा है। तेरह दूनी छब्बीस होता है, तेरह तिया उनतालीस, तीन बचेगा, सैंतीस हो गया। तेरह दूनी छब्बीस, ग्यारह बचेगा, ये भी कट रहा है। तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, तेरह दूनी छब्बीस, ये भी कट रहा है। तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, तेरह दूनी छब्बीस होगा, नौ बचेगा, ये भी कट रहा है। भाई तेरह से सारे कट रहे हैं, भाई सारे कट रहे हैं तेरह से, इसको भी देख लो। तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, तेरह, भाई लाजवाब। ये लो, मिलो खिलाड़ियों से, इनसे मिलो मेरे दोस्त, इसने सारे ही ऑप्शन तेरह से काट दिए। तो अब क्या करें भैया, अब उससे जाना होगा। मैंने पहले ही कहा था क्वेश्चन इसी साल पूछा है, एसएससी ने पूछा है, तो मेरे दोस्त फिर आप लोगों को उससे जाना होगा। ट्रिक फेल हो गई है यहां, ठीक है भाई, तो आपको उससे जाना होगा। मैं ये कहता हूं कि भाई जब उससे जाओगे ना और प्रैक्टिस पे अच्छी आपकी कमांड है, क्वेश्चन पे अच्छी आपकी कमांड है, तो मेरे दोस्त ये क्वेश्चन जो है मात्र 50 सेकंड का क्वेश्चन है, ठीक है, 50 सेकंड से ज्यादा क्वेश्चन नहीं लेगा। मेरी बात समझ में आ गई? और याद रखना ये वाली संख्या हमेशा इससे कटेगी 100%, और ये वाली संख्या इससे हमेशा कटने वाली देगा, नहीं तो भैया पॉइंट में आ गई ना वैल्यू तो ये खटिया खड़ी कर देगी अपना क्वेश्चन, ठीक है। बहुत बढ़िया, सब नहीं कट रहा है सर तेरह से, तेरह तिया उनतालीस, तीन बचेंगे सैंतीस हो जाएगा, तेरह दूनी छब्बीस, कितना बचेगा ग्यारह बचेगा, तेरह निम्मा एक सौ सत्रह, ये तो कट रही है ना, दो ऑप्शन तो कट रहे हैं ना, मैं नहीं देखता और भी, फिर मैं मेथड से जाऊंगा, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कह देता हूं, आप लोगों की मर्जी है, आप लोग मान भी सकते हैं, क्योंकि पेपर से पहले तो आप अपनी ही चलाते हैं कि ये क्वेश्चन आएगा या नहीं आएगा, आप खुद एग्जामिनर बन रहे होते हैं। पेपर के बाद आप लोग ब्लेम कर रहे होते हो सामने वाले को, अपने पर तो ब्लेम कभी आता ही नहीं है। और जिस दिन अपने पर ब्लेम आ जाएगा उस दिन बेटा सफलता की राह पर चढ़ जाओगे, क्योंकि अपने पर ब्लेम आने का मतलब है अपने में कमी ढूंढना, और अपने में कमी ढूंढने का मतलब है उन कमियों पर काम करना, ठीक है। चलिए 3280 कैसे आया, 3280 कैसे आया, कौन सा 3200, ये वाला बेटा देखो ना, एक पुरुष एक महिला, एक पुरुष 120 कमाता है तो नौ पुरुषों ने 1080 कमाया होगा, एक महिला 200 कमाती है तो 11 महिलाओं ने 2200, तो एक पुरुष एक महिला एक दिन नहीं, नौ पुरुष और 11 महिला एक दिन में 3280 कमाएंगे, दोनों को जोड़ दो तो 13 दिन में कितना कमाएंगे, इतना। फटाफट बताइए क्वेश्चन नंबर 22 का जवाब क्या होगा। देखिए ए और बी क्रम से एक काम को 21 दिन और 14 दिन में कर सकते हैं। ए और बी, ए किसी काम को 21 दिन में कर सकता है और बी उसी काम को 14 दिन में कर सकता है। 21 और 14 का एलसीएम आएगा 42। एक दिन में दो कार्य करेगा और एक दिन में तीन कार्य करेगा, ठीक है। उन्होंने एक साथ काम करना शुरू किया, लेकिन पांच दिन के बाद कुछ कारणों से बी ने काम छोड़ दिया। बेटा एक दिन में दोनों पांच कार्य करते हैं तो पांच दिन उन्होंने लगातार काम किया है, 25 कार्य वो कर चुके हैं, बचा कितना होगा? 17 कार्य अभी बचा होगा, बी कार्य छोड़ चुका है। तो ए ने शेष काम पूरा कर लिया, तो पूरा काम कितने दिनों में खत्म हुआ? ए एक दिन में दो कार्य करता है तो शेष कार्य 17 कार्य जो है वो साढ़े आठ दिन में खत्म किया होगा। अगर उसने शेष कार्य आपसे पूछा होता तो जवाब साढ़े आठ दिन होता, लेकिन उसने कहा है कि पूरा काम कितने दिनों में खत्म हुआ है, तो साढ़े आठ दिन में शेष काम और पांच दिन दोनों ने यहां काम किया था, यानी उस काम को करने में जो समय लगा है वो साढ़े तेरह दिन का समय लगा है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, ये रहा बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। चलिए चलिए बताइए, फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। ए, बी और सी अलग अलग क्रम से 18, 36 और 54 दिनों में कार्य कर सकते हैं। ए किसी काम को 18 दिन में कर सकता है, बी किसी कार्य को 36 दिन में कर सकता है और सी किसी कार्य को 54 दिन में कर सकता है। मेरे दोस्त अगर तीनों से एलसीएम पूछूं तीनों का तो आप 108 बताएंगे। एक दिन में 6 18 छिक्का 108, 36 तिया 108, 54 दूनी 108 हो जाएगा। क्या ये आपने बना लिया है? आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन ने क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि उन्होंने एक साथ कार्य शुरू किया, लेकिन बी और सी ने कार्य पूरा होने से क्रम से पांच दिन और दस दिन पहले कार्य छोड़ दिया। अब देखिए मेरी बात को थोड़ा सा सुनिएगा। बी और सी ने कार्य पूरा होने से क्रम से पांच दिन और दस दिन पहले कार्य छोड़ दिया है। तो जब भी काम खत्म होने के पहले कार्य छोड़ा जाता है तो आप उन्हें छोड़ने मत दो।
अगर बी जो है वो पांच दिन पहले कार्य छोड़ रहा है तो इससे पांच दिन और करा दो, पंद्रह काम और करा दो। और सी दस दिन पहले कार्य छोड़ रहा है तो इससे दस दिन और कार्य करा दो, बीस काम और करा दो। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि अब उस केस में टोटल कार्य कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे 108 और 15 123 और 123 और 20, टोटल 143 कार्य हो जाएगा। और मैं ये मान चुका हूं कि अब किसी ने कार्य नहीं छोड़ा है। उसने कहा है मेरे दोस्त कि कितने दिनों में कार्य पूरा हो गया था। अब जब किसी ने कार्य छोड़ा ही नहीं है तो तीनों मिलके एक दिन में कितना कार्य करेंगे? आप कहेंगे ग्यारह कार्य। तो 143 कार्य कितने दिन में कर देंगे? तो आप कहेंगे तेरह दिन में। तो मेरे दोस्त पूरा कार्य जो हुआ है वो तेरह दिन में खत्म हुआ है। अच्छा, क्या कोई मुझे बताएगा कि बी ने इस कार्य पर कितने दिन काम किया और सी ने इस कार्य पर कितने दिन काम किया और ए ने इस कार्य पर कितने दिन काम किया? क्या कोई मुझे बता पाएगा कि बी ने इस कार्य पर कितने दिन काम किया, ए ने इस कार्य पर कितने दिन काम किया और सी ने इस कार्य पर कितने दिन काम किया है? तो आप कहोगे भाई ए ने तो छोड़ा ही नहीं है, तो ए तो पूरे तेरह के तेरह दिन काम करता है, क्योंकि काम जो है वो तेरह दिन में खत्म हुआ है। अब अगर मुझसे पूछे कि बी ने कितने दिन काम किया है, तो बी पांच दिन पहले कार्य छोड़ देता है। टोटल कार्य तेरह दिन में खत्म हुआ है, तेरह में से पांच गया तो बी ने केवल आठ दिन कार्य किया होगा। अगर वो पूछे सी ने कितने दिन कार्य किया है, तो सी दस दिन पहले कार्य छोड़ देता है। टोटल कार्य तेरह दिन में हुआ है, तेरह में से दस गए, सी ने केवल तीन दिन कार्य किया है। तो अगर अलग अलग पूछता है तो वो ये आएगा, अगर एक साथ पूछता है कि एक साथ मिलके काम कब खत्म हुआ होगा तो जवाब तेरह दिन आएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, वैकल्पिक आधार के क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आज के पॉइंट ऑफ व्यू से। आज के टाइम में जो क्वेश्चंस हो रहे हैं उनके हिसाब से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए बताइए, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन ने कहा है कि ए एक कार्य को 25 दिनों में पूरा कर सकता है। ए एक कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकता है? तो आप कहेंगे 25 दिनों में। जबकि बी उसी कार्य को 30 दिनों में पूरा कर सकता है। बी कितने दिन में कर सकता है? तो आप कहेंगे 30 दिनों में। अब देखिए दोस्त, 25 और 30 का एलसीएम कितना होता है? तो आप कहेंगे 150। अगर ये एक दिन में छह काम करता है तो ये एक दिन में पांच कार्य करता होगा। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है? वे ए से शुरू करके वैकल्पिक आधार पर कार्य करते हैं। वैकल्पिक आधार का मतलब होता है कि पहले दिन ए ने किया होगा, दूसरे दिन बी ने किया होगा, फिर तीसरे दिन ए ने किया होगा, चौथे दिन बी ने किया होगा। ए और बी दोनों पांच दिनों के लिए इस तरीके का पालन करते हैं।
पहले दिन ए, दूसरे दिन बी, तीसरे दिन ए, चौथे दिन बी, पांचवें दिन ए, यानी छह पांच छह पांच छह काम आप लोगों का हुआ होगा। छह और पांच ग्यारह, छह सत्रह, पांच बाईस और छह अट्ठाईस काम टोटल हो चुका है। क्या ये बात क्लियर है? अब 150 में से 28 काम हो चुका है तो क्या 122 काम अभी भी बचा हुआ है? हाँ या ना? तो आप कहेंगे बिल्कुल बचा हुआ है। तो उसने कहा है और फिर ए कार्य छोड़ देता है। अगर अब ए ने कार्य छोड़ दिया है तो बी शेष कार्य कितने दिन में पूरा करेगा? तो शेष कार्य तो 122 काम बचा हुआ था। बी एक दिन में पांच कार्य करता है तो 122 कार्य कितने दिन में करेगा? पांच दूनी दस, पांच चौक बीस, चौबीस सही दो बटे पांच दिन में। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, एसएससी जीडी की क्लास आज नहीं होगी। चलिए बहुत बढ़िया, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, जल्दी से मुझे बताइए दोस्त क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्या हो जाएगा दोस्त इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। एक बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने। क्वेश्चन ने कहा है कि ए और बी क्रमशः पांच दिन और दस दिनों में एक कार्य कर सकते हैं। ए किसी कार्य को पांच दिनों में कर सकता है और बी उसी कार्य को दस दिनों में कर सकता है। और पांच और दस का एलसीएम जो होता है वो दस होता है। एक दिन में दो कार्य और एक दिन में एक कार्य करेगा। उन्होंने एक साथ कार्य करना शुरू किया, लेकिन ए ने कुछ दिनों बाद कार्य छोड़ दिया। मुझे नहीं पता है कि ए ने कितने दिनों बाद कार्य छोड़ दिया है। और बी ने शेष कार्य को आठ दिनों में समाप्त कर दिया है। बी ने कितने दिनों में समाप्त कर दिया? ए ने कुछ दिनों बाद कार्य छोड़ दिया है और बी ने शेष कार्य को आठ दिनों में समाप्त कर दिया है। यानी कि बी शेष कार्य को आठ दिनों में समाप्त करता है, तो बी एक दिन में एक कार्य करता है, तो उन आठ दिनों में बी ने आठ काम किया होगा। क्या जब ए ने छोड़ा होगा, क्या जब ए ने छोड़ा होगा तो आठ काम शेष बचा हुआ होगा? यानी कि जब ए काम करता है बी के साथ जो काम करता है वो केवल दो काम करता है, क्योंकि टोटल काम दस था और दस में से जब छोड़ा है तब भी आठ काम बचा हुआ है। तो क्या इन दोनों ने सात काम जो किया होगा वो दो काम किया होगा? और अगर दोनों मिलके एक दिन में तीन काम करते हैं तो दो काम कितने दिन में किया होगा? यानी जो इन्होंने सात काम किया होगा वो दो बटे तीन दिन काम किया होगा। फिर ए छोड़ के चला गया होगा और फिर बी ने शेष काम को आठ दिनों में निपटाया होगा। यानी इस क्वेश्चन का जवाब कितना हो जाएगा कि ए ने कितने दिनों के बाद कार्य छोड़ा, तो ए ने दो बटे तीन दिनों के बाद जो है वो कार्य छोड़ दिया है। इस क्वेश्चन में बच्चा कंफ्यूज हो सकता है तो लिख लेना इस क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट है। ठीक है भाई, चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है मेरे दोस्त, फटाफट बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर 26 देखेंगे दोस्त। रवि किसी काम को 40 दिनों में कर सकता है, रवि किसी काम को 40 दिनों में कर सकता है, कितने दिनों में? 40 दिनों में। और सुधा उसी काम को 60 दिनों में कर सकती है। बहुत खुशी की बात है। 40 और 60 का एलसीएम 120 होगा, एक दिन में 3 कार्य और एक दिन में सुधा 2 कार्य करेगी। यदि वे काम की शुरुआत सुधा से होती है, भाई काम की शुरुआत सुधा से हुई है, सुधा एक दिन में 2 कार्य, और उसके बाद वे बारी बारी से एक एक दिन काम करते हैं। पहले दिन सुधा ने 2 काम किया, दूसरे दिन रवि ने 3 काम किया, यानी अगर दोनों मिलेंगे तो 5 काम होगा, लेकिन दिन जो है वो 2 दिन लगेंगे। जब एकांतर दिन पे काम कर रहे हैं तो पहले दिन सुधा, दूसरे दिन रवि, तो पहले दिन 2 काम हुआ, दूसरे दिन 3 काम हुआ, यानी दोनों दिन मिला के 5 काम हुआ होगा और दिन लगे होंगे भाई साहब 2। तो उसने पूछा है कि वे काम कितने दिनों में पूरा होगा। तो ऐसे केस में मैंने आप लोगों को बताया होगा कि इस संख्या से कटने वाली या तो ये संख्या होगी या इससे कम वाली संख्या आपको लेनी है। तो ये तो पूरी पूरी कटती है, ये कब पूरी पूरी कटेगी? जब आप 24 की गुणा कर दोगे। अगर 24 की गुणा करोगे तो क्या ये पूरा पूरा काम आ जाएगा 120 काम? तो मेरे दोस्त 24 की ही गुणा आपको इधर करनी होगी, यानी कि 120 काम होने में 48 दिन का समय लगेगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइए भाई क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 27 आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब। एक बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइए भाई क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। चलिए, एबीसी एक काम को क्रम से 30 दिन, 40 दिन और 50 दिन में कर सकते हैं। ए किसी काम को 30 दिन में, बी किसी काम को 40 दिन में और सी किसी काम को 50 दिन में। 3 4 5 का एलसीएम क्या कोई मुझे बताएगा कि 60 होता है, और 60 से 60 के आगे जीरो लगा दो, क्या इसका एलसीएम 600 हो जाएगा? अगर मैं आप लोगों से कहूं कि एक दिन में ये कितना काम करेगा, 20 काम, ये एक दिन में 15 काम और ये एक दिन में 12 काम करेगा, ठीक है।
यदि काम की शुरुआत ए से होती है और वे बारी बारी से एक एक दिन काम करते हैं तो कार्य कितने दिनों में समाप्त हो जाएगा? इससे ज्यादा कैलकुलेटिव वहां बनेगा भी नहीं, समझिए। पहले दिन ए ने काम किया 20 काम, दूसरे दिन बी ने काम किया 15 काम, तीसरे दिन सी ने काम किया 12 काम। तो आप कह सकते हैं क्या तीन दिन में सैंतालीस काम हुआ होगा? तीन दिन में काम जो हुआ है वो सैंतालीस दिन, सैंतालीस काम, 20 और 15 35 और 12 सैंतालीस काम। अब सैंतालीस में कितने की गुणा करूं कि इसके नजदीक पहुंच जाऊं? तो आप कहेंगे सैंतालीस एकम सैंतालीस, तेरह बचेगा, सैंतालीस दिया तो नहीं कटेगा, आप बारह की गुणा करो, बारह सत्ते चौरासी को चार हासिल आठ, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और आठ छप्पन हो जाएंगे। क्या पांच सौ चौसठ काम हो जाएगा? और पांच सौ चौसठ काम होने में समय कितना लगा होगा? तो आप कहेंगे पांच सौ चौसठ काम होने में छत्तीस दिन का समय लगा होगा। जैसे ही सैंतीसवें दिन का नंबर आएगा तो इसने अपना बीस काम किया होगा, क्या पांच सौ चौरासी काम हो चुका है और एक दिन आपका बढ़ चुका है। फिर जैसे ही अड़तीसवां दिन आया होगा इसने पंद्रह काम किया होगा, पंद्रह काम किया होगा तो पांच सौ निन्यानवे काम हो चुका है, एक दिन बढ़ चुका है। लेकिन अगला नंबर इसका आया होगा, ये पूरे दिन में बारह काम करता है, लेकिन मुझे जरूरत केवल एक काम की है क्योंकि काम टोटल 600 है, तो पांच सौ निन्यानवे में मुझे एक काम की जरूरत होगी। तो अगर पूरे दिन में बारह काम करता है तो एक काम कितने दिन में करेगा? एक बटे बारह दिन में करेगा। यानी टोटल समय कितना हो जाएगा? छत्तीस और एक सैंतीस और एक अड़तीस सही एक बटे बारह, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। मेरे दोस्त इससे कैलकुलेटिव वो आपसे पूछेगा भी नहीं, option number A is the correct answer, है ना। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। हर किसी के बस की नहीं होता रेगुलरिटी बना के रखना, हर किसी के बस की नहीं होता रेगुलर चीजों को करते रहना। जिन लोगों की पकड़ है वो छोड़ के जा रहे हैं तो बहुत खुशी की बात है, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन जिन लोगों की पकड़ भी नहीं है और वो छोड़ के जा रहे हैं तो मेरे दोस्त कुछ नहीं हो सकता, है ना। चलिए, बहुत शानदार, बहुत शानदार। हाँ, आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 28, क्वेश्चन नंबर 28 बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 28 आप लोगों के सामने है।
क्या कहना चाह रहा है? देखिए ए, बी तथा सी किसी काम को 20, 30 तथा 60 दिन में पूरा कर सकते हैं। बेटा पहले दिन तो ऐसे होते हैं जैसे खेल दिखाने वाले नहीं आते और उन्हें देखने आते हैं, तो पहले दिन तो बालक आता ही है, पहले दिन तो हर जगह का बालक आएगा, लेकिन हर जगह के बालक को ये नहीं पता कि मटेरियल सेम ही है, कंटेंट सेम ही मिलेगा, लेकिन वो देखेगा अच्छा delhi police डला हुआ है, जीडी वाला सोचेगा मेरे मतलब की क्लास नहीं है ये, मेरे मतलब की क्लास तो तब बनेगी जब इस पे जीडी लिखा होगा। चलिए इनकी इफिशियंसी का रेशियो आपके सामने तीन दो एक आ चुका है। वे तो उस काम को ए कितने दिन में पूरा कर सकता है यदि उसे प्रत्येक तीसरे दिन काम में बी तथा सी का सहयोग मिले, और ऐसा कोई शिफ्ट नहीं बची जिसमें जीडी में ये क्वेश्चन ना पूछा गया हो। ऐसे क्वेश्चन ही आजकल ट्रेंडिंग में बने हुए हैं। पी हर तीसरे दिन बी और सी की सहायता मिलती है, यानी पहले दिन ए अकेला काम करता है, दूसरे दिन ए अकेला काम करता है, लेकिन तीसरे दिन बी और सी कहते हैं भाई चल हम तेरा साथ देंगे आज, ठीक है। तो अब देखिए मेरे दोस्त, हाँ देखिए पहले दिन कितना काम हुआ, पहले दिन तीन काम हुआ, दूसरे दिन दूसरे दिन भी ए ने काम किया, तीन काम हुआ, लेकिन तीसरे दिन तीनों ने काम किया तो छह काम हुआ। यानी आप देखोगे कि तीन दिन में बारह काम हो जाता है, तीन दिन में बारह काम हो जाता है और समय लगता है तीन दिन। तो उसने कहा है काम कितने दिन में खत्म होगा, तो बेटा काम साठ करना है, तो पांच की गुणा कर देंगे तो क्या काम साठ हो जाएगा, तो पांच की गुणा इधर कर दीजिए मेरे दोस्त, दिन पंद्रह हो जाएगा, यानी साठ काम होने में पंद्रह दिन का समय लगेगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, फटाफट मुझे बताएंगे क्वेश्चन नंबर उनतीस का जवाब क्या हो जाएगा। भाई ऊपर करना, ऊपर बस, आपसे तो कुछ बोलना भी खराब है। चलिए फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। एक बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने। ए, बी तथा सी किसी काम को क्रमशः तीस, बीस तथा दस दिन में कर सकते हैं। ए किसी काम को तीस दिन में कर सकते हैं, बी उसी काम को बीस दिन में कर सकते हैं और सी उसी काम को दस दिन में कर सकता है। तो तीस बस तीस बीस दस से कटने वाली संख्या साठ होगी। एक दिन में तीन काम, एक दिन में छह काम। ए को काम में बारी बारी से एक एक दिन बी का तथा अगले दिन सी का सहयोग मिलता है, यानी ए को पहले दिन बी का सहयोग मिलता है और अगले दिन जो है वो सी का सहयोग मिलता है। तो काम पूरा होने में कुल कितना समय लगेगा वो आपसे ये पूछना चाह रहा है। तो बेटा अगर पहले दिन ए और बी ने काम किया होगा तो काम पांच हुआ होगा, दूसरे दिन ए और सी ने काम किया है तो काम आठ हुआ होगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि दो दिन में कितना काम हुआ तो आप कहेंगे तेरह काम हुआ, और दिन कितने लगे मेरे दोस्त, दो दिन का समय लगा। ठीक है, अब आप मुझे ये बताइए, मुझे साठ पर जाना है, साठ पर नहीं जाऊंगा, साठ से कम कहां पहुंचूंगा जब मैं चार की गुणा करूंगा। बावन काम हो चुका है, चार की गुणा करोगे तो दिन आठ लग चुके हैं। ठीक है, नंबर इसका आया होगा, ये पांच काम करेगा तो सत्तावन काम हो जाएगा, एक दिन बढ़ेगा तो नौ दिन हो जाएंगे। आगे जो है तीन काम की जरूरत है क्योंकि टोटल साठ काम है। ये एक दिन में आठ कार्य करता है, मुझे केवल इससे तीन कार्य कराना है, तो तीन कार्य कराना है, एक दिन में आठ कार्य, तो क्या तीन बटे आठ दिन में तीन कार्य कर देगा? तो मेरे दोस्त टोटल जो समय लगेगा नौ सही तीन बटे आठ दिन लग जाएगा। नौ दिन ये है, तीन सही आठ, तीन बटे आठ दिन ये, तो टोटल समय कितना लग जाएगा, नौ सही तीन बटे आठ दिन का समय लग जाएगा। ठीक है भाई, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, क्वेश्चन नंबर तीस। क्वेश्चन नंबर तीस आप लोगों के सामने है। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। हाँ <laughs> चलिए, क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? क्वेश्चन नंबर तीस क्या कहना चाह रहा है भाई क्वेश्चन? क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है, क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि ए, बी और सी एक काम को क्रमशः बयालीस दिन और अट्ठाईस दिन में पूरा कर सकते हैं। अच्छा, चौरासी दिन इसमें नहीं दिया हुआ, हिंदी में नहीं दिया हुआ है, इंग्लिश में दिया हुआ है, तो इंग्लिश में देख लेना, बयालीस दिन, चौरासी दिन और अट्ठाईस दिन। तो ए कितने दिन में करता है भाई, बंद करना इसे, बयालीस दिन में, बी चौरासी दिन में, और सी कितने दिन में करता है, अट्ठाईस दिन में। इन तीनों से कटने वाली संख्या चौरासी होगी। बयालीस दूनी चौरासी, चौरासी एकम चौरासी, अट्ठाईस तिया चौरासी। क्या तीनों की एफिशिएंसी आ चुकी है? अब देखिए क्वेश्चन को समझिए। ए ने काम शुरू किया, ए ने काम शुरू किया, तीन दिन बाद बी उसके साथ जुड़ गया, यानी ए ने जो है वो तीन दिन बाद, तीन दिन तक काम किया, तो क्या तीन दिन में उसने छह काम कर दिया होगा? अब तीन दिन के बाद उसके साथ बी जुड़ गया है, अब ए और बी काम करेंगे।
अगर काम शुरू होने के पांच दिन बाद सी भी उनके साथ जुड़ गया है, पहले ये बताओ बी कितने दिन बाद जुड़ा है? तीन दिन बाद, और सी जुड़ रहा है पांच दिन बाद, तो मेरे दोस्त क्या ए और बी ने दो दिन काम किया होगा? अगर ए और बी एक दिन में तीन कार्य करते हैं तो उन दो दिन में बेटा छह काम इन्होंने कर दिया होगा। पांच दिन टोटल हो चुके हैं, अब इनके साथ जो है वो सी भी जुड़ गया होगा। अब आगे क्या कह रहा है, तो काम पूरा होने तक ए ने कितने दिन काम किया वो आपसे ये पूछना चाह रहा है। अभी बारह काम हुआ है, बचा कितना? बहत्तर काम बचा। बहत्तर काम जो है वो तीनों लोग करेंगे, दो और एक तीन, तीन तीन छह, एक दिन में छह काम, तो बहत्तर काम कितने दिन में? बारह दिन में। यानी कि अगर मैं कहूं कि ए ने छह दिन यहां काम किया, ए ने छह दिन यहां काम किया और ए ने बारह दिन यहां काम किया, तो क्या ए चौबीस दिन तक काम में बना रहा है? क्या ए चौबीस दिन तक काम में बना रहा है? क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, गड़बड़ होगी क्या? ए ने पहले तीन दिन काम किया, फिर दो दिन काम, तीन और दो पांच। अच्छा ये तो हमने काम का टोटल कर दिया, ये तो हमने काम का टोटल कर दिया बेटा। ए ने पहले तीन दिन यहां काम किया और दो दिन यहां काम किया, तीन और दो पांच दिन यहां काम हो गया, और बारह दिन ए ने यहां काम किया है, तो सत्रह दिन इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। सत्रह दिन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, तो आप क्या कहेंगे, ए ने दो दिन यहां काम किया है, तीन दिन यहां काम किया है, तीन और दो पांच दिन और बारह दिन यहां काम किया है, टोटल ए ने सत्रह दिन काम किया है। ठीक है भाई, ये बात समझ में आ गई क्या आप लोगों को? वो या तो आपसे ये कह सकता है कि टोटल काम जो है वो कितने दिन में खत्म हुआ, तो आप कहना जी टोटल काम सत्रह दिन में खत्म हुआ है, क्योंकि ए शुरुआत से लेके आखिर तक काम कर रहा है। तो अगर यहां से तरह तरीके के क्वेश्चन बन सकते हैं, पूरा काम खत्म होने में कितने दिन लगे, तो आप कहेंगे सत्रह दिन लगे। ए ने इस पर कितने दिन काम किया है, तो ए शुरुआत से आखिर तक लगा रहा है, तीन दिन यहां लगा, दो दिन यहां, पांच दिन और बारह दिन यहां, तो क्या सत्रह दिन जो है वो ए ने काम किया है? अगर वो पूछता है बी ने इस पर कितने दिन काम किया है, तो बी ने दो दिन यहां काम किया है, बारह दिन यहां काम किया है, तो बी ने चौदह दिन काम किया है। अगर वो पूछे सी ने इस पर कितने दिन काम किया है, तो सी ने केवल और केवल यहां काम किया है, बारह दिन काम किया है। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने, बढ़िया क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इकतीस।
क्वेश्चन नंबर इकतीस क्या कहना चाह रहा है? क्वेश्चन नंबर इकतीस ये कहना चाह रहा है मेरे दोस्त कि ए एक कार्य को 120 दिनों में कर सकता है, तो ए से एक कार्य को 120 दिनों में खत्म करा दो। बी उसे 150 दिनों में कर सकता है, बी से उसे 150 दिनों में खत्म करा दो, ठीक है। इन दोनों से कटने वाली संख्या कौन सी होगी? तो आप कहना, आप कहना कितनी हो जाएगी? 12 और 15 का 120 और 150 का 15 दूनी 30, 15 तिया 45, 600 हो जाएगी। तो एक दिन में ये पांच कार्य करेगा और एक दिन में ये चार कार्य करेगा, ठीक है भाई। अब देखना क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। क्वेश्चन ने कहा है कि वे 20 दिन तक एक साथ कार्य करते हैं, फिर भी चला जाता है। अगर दोनों मिलेंगे तो एक दिन में 9 कार्य करेंगे और 20 दिन तक कार्य करते हैं और फिर 20 निम्मा 180 कार्य हो चुका होगा और फिर जो है वो बी चला जाता है, बी जो है फिर वो चला जाता है। ए अकेला कार्य जारी रखता है, ए अकेला कार्य जारी रखता है, उसके 12 दिन बाद सी ए से जुड़ जाता है। तो ए ने अकेले ने 12 दिन तक काम किया होगा, एक दिन में 5 काम, तो 12 दिन में कितना काम करेगा? 60 काम कर देगा ए। 180 और 60 240 काम हो चुका है। 60 में से 240 को घटा दीजिए, अभी भी काम कितना बचा हुआ है? 10 में से 4 गए 6, 360 अभी भी काम बचा हुआ है। अब ए के साथ कौन जुड़ चुका है? सी जुड़ चुका है। देखिए उसके बाद 12 दिन बाद सी ए से जुड़ जाता है और कार्य 48 और दिनों में पूरा हो जाता है। तो मेरे दोस्त आप लोग समझ रहे हैं 48 और दिन लगते हैं, यानी ए और सी मिलके शेष कार्य को अगले 48 दिन में पूरा करते हैं। तो एक दिन में कितना कार्य पूरा कर देंगे आप लोग मुझे बताइए। 12 से काटेंगे 30 बार, 12 चौक 48, 2 से काटेंगे 15 बार, 2 से 2, तो बेटा 7.5 कार्य एक दिन में करेंगे। ए एक दिन में 5 कार्य करता है, तो क्या सी एक दिन में 2.5 कार्य करेगा? तभी तो एक दिन में 7.5 कार्य होगा। तो अब क्या पूछना चाह रहा है, सी कितने दिनों में कार्य कर सकता है यदि वह अकेले कार्य करे? तो मेरे दोस्त टोटल कार्य है 600 और सी एक दिन में 2.5 कार्य करता है तो 600 कार्य कितने दिन में कर सकता है? 25 दूनी 50, 25 चौका 100, 240 दिन में खत्म कर सकता है। ऑप्शन नंबर सी। बताइए भाई, बताइए क्या इसमें कोई दिक्कत है? एक बार क्वेश्चन को देखिएगा फिर से और मुझे बताइए क्या इस बात में किसी को कोई दिक्कत है।
बेटा एक कार्य को 120 दिनों में कर सकता है, बी उस कार्य को 150 दिनों में, दोनों का एलसीएम 600 है, एक दिन में पांच कार्य, बी एक दिन में चार कार्य, दोनों मिलके 20 दिन तक कार्य करते हैं, 180 कार्य हो जाता है। उसके बाद बी छोड़ देता है, ए अकेला कार्य करता है, अगले 12 दिन बाद यानी 12 दिन तक अकेले ने काम किया, 60 कार्य कर देते हैं। तो 180 और 60 एक 240 काम हो चुका है, तो बचा कितना 360 काम। सी जुड़ जाता है और अगले 48 दिन में ये 360 काम हो जाता है, यानी एक दिन में साढ़े सात काम। ए एक दिन में पांच काम करता है, दोनों मिलके साढ़े सात करते हैं, तो सी एक दिन में ढाई करता होगा। ठीक है, अगर सी एक दिन में ढाई काम करता है तो पूरा कार्य कितने दिन में करेगा, 240 दिन। इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए, बहुत शानदार, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। एक बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, क्वेश्चन नंबर 32। क्या कहना चाह रहे हैं? एक निश्चित संख्या में कुछ व्यक्ति एक कार्य को 46 दिनों में पूरा कर सकते हैं। यदि आठ और व्यक्ति उसमें शामिल हो जाते हैं तो वह कार्य पूरा होने में 16 दिन कम लगते हैं। बड़ा आसान क्वेश्चन है, मुझे नहीं पता कितने व्यक्ति कार्य शुरू करते हैं, लेकिन ए व्यक्ति जो है वो 46 दिन में काम पूरा कर सकते हैं। व्यक्तियों की संख्या गुणा दिनों की संख्या। यदि आठ और व्यक्ति उसमें शामिल हो जाते, यानी इसमें ए प्लस आठ व्यक्ति हो जाएंगे, तो कार्य 16 दिन कम पहले हो जाता, तो 46 में से 16 गया तो ए प्लस आठ व्यक्ति 30 ही दिन में काम को खत्म कर देते। तो अगर व्यक्तियों की संख्या दिनों की संख्या की गुणा कर देंगे टोटल कार्य आएगा। यहां व्यक्तियों की संख्या ये है, दिनों की संख्या ये है, तो टोटल कार्य यहां ये आ जाएगा। तो अब यहां से निकालिए मेरे दोस्त, दो से काटिए पंद्रह बार और दो से काटिए तेईस बार, ठीक है। तो यहां कितना आ जाएगा, तेईस ए आएगा, और यहां कितना आएगा, पंद्रह ए प्लस एक सौ बीस आ जाएगा। तो तेईस में से पंद्रह जाएगा तो आठ ए बचेगा, इज इक्वल टू एक सौ बीस आएगा। अगर शुरुआत में व्यक्तियों की संख्या पूछी जाती तो पंद्रह होती, और बाद में व्यक्तियों की संख्या पूछी जाती तो पंद्रह और आठ तेईस हो जाती। तो उसने शुरुआत में पूछी आरंभ में कितने व्यक्ति थे, तो आपका जवाब होगा पंद्रह व्यक्ति थे। क्या हो जाएगा, आप कहेंगे पंद्रह व्यक्ति थे। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। देखिए क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। हाँ, जिसका कल पैट का एग्जाम है वो आराम से जाके पढ़िएगा, कल देख लेना क्लास, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, देखिए क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, तैतीसवां क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है मेरे दोस्त, क्वेश्चन ने कहा है कुछ व्यक्ति मिलकर एक काम को पिचासी दिन में कर सकते हैं। मुझे नहीं पता कितने व्यक्ति मिलकर कर सकते हैं, लेकिन ए व्यक्ति मिलकर काम को पिचासी दिन में कर सकते हैं। यदि पंद्रह व्यक्ति और उनके साथ सम्मिलित होते, यानी यहां पे जो काम करने वाले व्यक्ति हैं ए प्लस पंद्रह होते, तो काम पूरा होने में 25 दिन कम लगते। पहले पिचासी दिन लग रहे थे, अब 25 दिन कम, यानी ये वाले व्यक्ति जो है वो 60 दिन में काम खत्म कर देंगे। तो दोनों जगह जो काम है वो टोटल काम सेम है मेरे दोस्त। तो पांच से काटेंगे सत्रह बार कटेगा और पांच से काटेंगे बारह बार, तो सत्रह की गुणा ए में करेंगे सत्रह ए आएगा, बारह की गुणा ए में बारह ए आएगा और बारह की गुणा पंद्रह में करेंगे एक सौ अस्सी आएगा। सत्रह में से बारह जाएगा तो पांच ए बचेगा और पांच ए की वैल्यू एक सौ अस्सी दी है तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, छत्तीस हो जाएगी। अगर आपसे पूछा जाए कि शुरुआत में कितने व्यक्ति थे तो आप छत्तीस बताना, और अगर आपसे पूछा जाए कि बाद में कितने व्यक्ति थे तो छत्तीस और पंद्रह जोड़ देना, फिर इक्यावन इस क्वेश्चन का जवाब दे देना। क्वेश्चन ने कहा है कि प्रारंभ में कुल कितने व्यक्ति थे तो जवाब होगा छत्तीस व्यक्ति थे। एक बच्चा पूछ रहा है साठ कहां से आया, पहले पिचासी दिन में करते थे, अब पच्चीस दिन कम करते हैं। तो आप लोग समझिए पिचासी दिन में पहले करते थे, अब पच्चीस दिन कम करते हैं, तो मेरे दोस्त पांच में से पांच जाएगा जीरो बचेगा, आठ में से दो जाएगा छह बचेगा, यानी अब वो साठ दिन में करते हैं। ये साठ यहां से आया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए मेरे दोस्त, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। चौंतीसवां क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। चौंतीसवां क्वेश्चन, कितने लोगों ने क्लास को लाइक नहीं किया है? सच सच बताना, दिल पे हाथ रख के, कितने लोगों ने क्लास को लाइक नहीं किया है? अगर मन है, अगर मन है तो जरूर करिएगा, अगर नहीं है, नहीं है बच्चे तो कोई बात ही नहीं है फिर तो, ठीक है। फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन ने कहा है कि 25 व्यक्ति किसी काम को 60 दिन में पूरा कर सकते हैं। 25 व्यक्ति जो है वो किसी काम को 60 दिन में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने काम शुरू किया, एक्स दिनों के बाद 10 व्यक्तियों ने काम छोड़ दिया। यदि सारा काम 80 दिनों में पूरा हुआ हो तो एक्स का मान क्या है, यानी कितने दिनों के बाद 10 व्यक्तियों ने काम छोड़ दिया है।
बेटा बहुत आसान सा तरीका है। अच्छा मुझे ये बताइए, टोटल कितने मेंबर थे? 25 थे। 60 दिनों में काम पूरा करते हैं, तो क्या आप मुझे ये बता पाओगे कि टोटल जो काम रहा होगा वो 1500 काम रहा होगा? कोई दिक्कत? तो आप कहेंगे जी इसमें तो कोई भी दिक्कत नहीं है। अब सुनिए ध्यान से, उन्होंने काम करना शुरू किया, कितने व्यक्तियों ने? 25 व्यक्तियों ने। एक्स दिनों के बाद 10 व्यक्तियों ने काम छोड़ दिया, यानी अब व्यक्ति रह गए 15। यदि सारा काम जो है वो 80 दिनों में पूरा हुआ हो, अच्छा जो व्यक्ति बाद में बचे हैं 15 व्यक्ति, क्या वो शुरुआत से काम करते आ रहे हैं? तो आप कहेंगे बिल्कुल करते आ रहे हैं। अगर पूरा काम 80 दिनों में हुआ है तो इन 15 व्यक्तियों ने 80 दिन में कितना काम कर दिया होगा? यानी इन 80 दिनों में 15 व्यक्तियों ने 1200 काम कर दिया होगा। अगर 1200 काम जो है इन 15 व्यक्तियों ने किया है इन 80 दिनों में, तो बचा कुचा 300 काम जो किया होगा, 300 काम जो किया होगा वो 10 व्यक्तियों ने किया होगा, यानी 10 व्यक्तियों ने 30 दिन तक काम किया होगा। अगर आपसे पूछे कि उन 10 व्यक्तियों ने कितने दिन तक काम किया, तो जवाब होगा 30 दिन तक काम किया। दूसरा क्वेश्चन, अगर पूछे कि उन 10 व्यक्तियों ने काम खत्म होने के कितने दिन पहले काम छोड़ा, तो 80 में से 30 घटाना देना, उस केस में 50 दिन आता। क्या क्वेश्चन समझ में आया या नहीं? फटाफट बताओ भाई, क्वेश्चन समझ में आया या नहीं? आपने कौन से तरीके से किया है मुझे फर्क नहीं पड़ता, आंसर अगर आपका भी 30 आया है तो दोनों लोग बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर आप क्वेश्चन को नहीं कर पाए हैं तो आप इससे जाइएगा, बड़ा आसान क्वेश्चन रहेगा। ठीक है, बात को समझिए भाई। 25 व्यक्ति है ना, 60 दिन में काम करते हैं तो टोटल काम आपको पता चल चुका है कि 1500 काम होगा, तो आप कहेंगे बिल्कुल पता चल चुका है। अब 10 व्यक्ति काम छोड़ के चले गए हैं, लेकिन जो 15 व्यक्ति अब बचे हैं, क्या वो 15 व्यक्ति शुरुआत से काम करते आ रहे होंगे? तो आप कहेंगे बिल्कुल। क्या लास्ट तक वो 15 व्यक्ति काम करेंगे? बिल्कुल करेंगे। काम जो है वो 80 दिनों में खत्म होता है, तो 15 व्यक्तियों ने 80 दिन में 1200 काम किया होगा। यानी ये जो 15 व्यक्ति हैं ये 1200 काम कर देते हैं, तो ये जो 300 काम रहा होगा ये उन 10 व्यक्तियों ने किया होगा, ये उन 10 व्यक्तियों ने किया होगा जो काम छोड़कर जा चुके हैं। तो ये वाला जो 300 काम है 10 व्यक्ति कितने दिन में कर देंगे? तो 30 दिन में। यानी ये 10 व्यक्ति 30 दिन तक काम करेंगे भाई साहब, और 30 दिन के बाद ये काम छोड़ देंगे। ठीक है, बहुत शानदार, आगे बढ़े। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 35।
फटाफट से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्या कहना चाह रहा है? एक कार्य पर पंद्रह व्यक्ति एक साथ मिलकर काम करना शुरू करते हैं, लेकिन कुछ दिनों के बाद छह व्यक्ति काम छोड़कर चले जाते हैं। काम कितने लोगों ने शुरू किया था? आप कहेंगे पंद्रह व्यक्तियों ने। और कितने व्यक्ति काम छोड़कर चले गए हैं? कुछ दिन बाद छह व्यक्ति काम छोड़कर चले गए हैं। परिणाम स्वरूप जो काम बयालीस दिनों में पूरा हो सकता था, यानी कि अगर पंद्रह व्यक्ति काम करते तो बयालीस दिन में काम पूरा हो जाता, यानी टोटल काम हम लोगों को पता चल चुका है कि 630 काम थे। जो काम बयालीस दिन में पूरा हो सकता था वह चौवन दिनों में पूरा हुआ है, चौवन दिनों में पूरा हुआ है। एक बात मुझे बताइए, शुरुआत में कितने व्यक्ति थे? आप कहेंगे पंद्रह व्यक्ति। छोड़ के कितने व्यक्ति गए हैं? आप कहेंगे छह व्यक्ति। तो मेरे दोस्त क्या नौ व्यक्ति बचे हुए हैं? क्या ये नौ व्यक्ति शुरुआत से काम करते हुए आ रहे हैं? क्या ये नौ व्यक्ति शुरुआत से काम करते हुए आ रहे हैं? यानी नौ व्यक्तियों ने चौवन के चौवन दिन काम किया होगा। ये अब भी काम कर रहे हैं, शुरुआत से काम करते आ रहे हैं। तो इन नौ व्यक्तियों ने चौवन दिन में कितना काम कर दिया होगा? तो आप कहेंगे चार सौ छियासी काम कर दिया होगा। ये बात समझ में आ गई। अगर 630 में से चार सौ छियासी काम हो चुका है तो बचा कितना? 10 में से 6 गए 4, 12 में से 8 गए 4, 5 में से 144 काम बचा होगा। ये 144 उन लोगों ने किया होगा जो व्यक्ति छोड़ के गए हैं। तो ये 144 काम जो है छह व्यक्ति कितने दिन में करेंगे? यानी छह व्यक्तियों ने केवल 24 दिन तक काम किया होगा। कंफ्यूज मत हो जाना, क्वेश्चन गलत मत करके आ जाना। वो दो चीज आप लोगों से पूछ सकता है, एक तो ये पूछ सकता है कि इन छह व्यक्तियों ने कितने दिन काम किया, तो जवाब 24 दिन देना। एक ये पूछ सकता है कि ये छह व्यक्ति कितने दिन पहले काम छोड़ चुके, तो टोटल काम चौवन दिन में हुआ है, 24 दिन इन्होंने काम किया है, तो चौवन में से 24 गया तो 30 दिन पहले कार्य छोड़ चुके हैं। अगर पहले पूछा जाए कितने दिन पहले कार्य छोड़ चुके हैं, तो टोटल में से इनके दिन घटा देना, आपको पहले का मिल जाएगा। और अगर पूछे कितने दिन इन्होंने काम किया तो वो तो डायरेक्टली आपके पास होता ही है। ठीक है।
ठीक है, चौंतीस का आंसर बारह होगा, प्लीज एक बार चेक करें। चौंतीस का आंसर बारह होगा, कैसे? पच्चीस व्यक्ति किसी काम को साठ दिन में पूरा कर सकते हैं, तो कितना काम हो गया भाई? पंद्रह सौ काम हो गया। उन्होंने काम करना शुरू किया, एक्स दिनों के बाद, एक्स दिन काम करने के बाद दस व्यक्तियों ने काम छोड़ दिया। अगर दस व्यक्तियों ने काम छोड़ दिया तो पंद्रह व्यक्ति बचे। यदि सारा काम अस्सी दिनों में पूरा हुआ है तो पंद्रह व्यक्ति के पंद्रह व्यक्ति ने अस्सी अस्सी दिन काम किया होगा, तो बारह सौ काम उन्होंने कर दिया होगा। बचे कितने? तीन सौ काम बचे। तो ये तीन सौ काम जो है उन दस व्यक्तियों ने कितने दिन में किया होगा? तीस दिन में किया होगा। तो तीस दिन इन्होंने काम किया। उसने कहा है तीस दिनों के बाद दस व्यक्तियों ने काम छोड़ दिया, सही है, तीस दिन ही होगा, तीस दिन होगा, बिल्कुल ठीक है, तीस दिन ही होगा भाई। तीस दिन उन्होंने काम किया है तो तीस दिनों के बाद छोड़ा है इन दस व्यक्तियों ने। आप इसे क्रॉस चेक भी कर लेना, तीस ही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं मेरे दोस्त। एक बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, क्वेश्चन नंबर छत्तीस आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइए क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन। ए और बी एक साथ काम करते हुए किसी कार्य को डी दिन में पूरा कर सकते हैं। ए और बी एक साथ कार्य करते हुए किसी कार्य को डी दिन में पूरा कर सकते हैं। अकेले ए उसी कार्य को डी प्लस एट दिन में पूरा कर सकता है और अकेले बी उसी कार्य को पूरा करते हुए डी प्लस अट्ठारह दिन में उसे पूरा कर सकता है। जब भी आप लोगों को ऐसा क्वेश्चन मिले कि ए प्लस बी डी दिन में करते हैं और ए का कंपैरिजन इसके साथ और बी का कंपैरिजन भी इसके साथ किया गया हो, तो डी की वैल्यू निकालने का एकमात्र आसान और सुशील सा तरीका यह है कि आप इन दोनों की गुणा कर दीजिए। अठारह अट्ठे कितना होता है? एक सौ चवालीस, और एक सौ चवालीस का वर्गमूल होगा बारह, यानी ए प्लस बी किसी काम को बारह दिन में और बारह और आठ ए किसी काम को बीस दिन में और बारह और अट्ठारह बी किसी काम को तीस दिन में करता है। आपके सामने वैल्यूज आ चुकी हैं। क्वेश्चन ने कहा है कि ए जो है वो चार दिनों तक काम करता है, तो शेष कार्य पूरा करने में अकेला बी कितना समय लेगा? तो हो गया क्वेश्चन। अगर ए किसी काम को बीस दिन में करता है और बी उसी काम को तीस दिन में करता है, तो दोनों से कटने वाली संख्या साठ एलसीएम, एक दिन में तीन कार्य, एक दिन में दो कार्य।
तो बेटा ए चार दिनों तक कार्य करता है तो क्या ये बारह कार्य कर चुका होगा? अगर बारह कार्य कर चुका होगा तो अड़तालीस कार्य बचा हुआ होगा, तो बी शेष कार्य को कितने दिन में पूरा कर देगा? अगर बी एक दिन में दो कार्य तो अड़तालीस कार्य कितने दिन में कर देगा? तो आपका जवाब होगा चौबीस दिन में पूरा कर देगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन। इसी के जैसा एक और क्वेश्चन, इसी के जैसा एक और क्वेश्चन, फटाफट बताइए भाई, इसका जवाब आप लोग दे देना। इसका जवाब जो है वो मुझे आप लोग दे देना, है ना। फटाफट बताइए सर, अब रहने दीजिए, मतलब ही नहीं बनता, मतलब ही नहीं बनता अभी रहने देने का। तीन घंटे पूरे क्लास लेके मैं छोड़ूंगा। Pipe टंकी नहीं होगा तो कोई दिक्कत नहीं है। ये जो छूटने वाले पार्ट है ना, S C F L C M के चौदह क्वेश्चन, Pipe तथा टंकी के बीस क्वेश्चन रखे हैं, इन्हें सब एक दिन में करा दूंगा, दिक्कत मत लो, ठीक है। सुनिए क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। ए और बी एक साथ मिलकर एक काम को एक्स दिनों में पूरा कर सकते हैं। ए और बी एक साथ मिलकर एक काम को एक्स दिनों में पूरा कर सकते हैं। ए और बी अलग अलग काम करने पर उसी काम को ए कितने दिन में करता है? एक्स प्लस आठ दिन में, और बी कितने दिन में करता है मेरे दोस्त? एक्स प्लस अट्ठारह दिन में। तो क्या मुझे एक्स की वैल्यू बता पाओगे? अठारह अट्ठे एक सौ चवालीस होती है और एक सौ चवालीस का वर्गमूल बारह होता है। ये बारह दिन में करेगा, ये बारह और अट्ठारह तीस दिन में, ये बारह और अट्ठारह बीस दिन में। ए किसी काम को बीस दिन में करता है और बी किसी काम को तीस दिन में करता है, दोनों से कटने वाली संख्या साठ होगी। क्या ऐसा पाई चार्ट बन जाएगा आपका? अब आगे सुनना, क्वेश्चन ने कहा है ए और बी साथ मिलकर उसी कार्य के पांच बटे छह भाग को, टोटल कार्य साठ है, इसी के पांच बटे छह भाग को यानी पचास कार्य की बात कर रहा हूं, और दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे तो जवाब हो जाएगा दस दिन। भाई सोचना ही नहीं है कुछ, सोचना ही नहीं है कुछ। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? दस दिन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं आगे, बहुत शानदार क्वेश्चन नंबर अड़तीस। ये बहुत पूछे जाते हैं आपसे कि स्थानांतरित कर दिए, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब, फटाफट बताइए भाई, चला देना।
एक कॉलेज हॉस्टल के मेस में साढ़े तीन सौ लड़कों के लिए पच्चीस दिनों का प्रबंध है, खाने का प्रबंध है, कुछ और मत सोच लेना, है ना, कभी पीने पाने का प्रबंध सोच लो। साढ़े तीन सौ के लिए, साढ़े तीन सौ लड़कों के लिए कितने दिन का प्रबंध है? तो आप कहेंगे पच्चीस दिन का प्रबंध है। दस दिनों के बाद जब कुछ लड़कों को दूसरे छात्रावास में स्थानांतरित कर दिया गया तो यह पाया गया कि अभी इक्कीस दिनों का प्रबंध और है। तो कितने लड़कों को दूसरे छात्रावास में स्थानांतरित कर दिया, यह आप लोगों से पूछना चाह रहा है। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। साढ़े तीन सौ लड़कों का पच्चीस दिन का खाना मौजूद था, अब दस दिन के बाद दूसरे हॉस्टल में शिफ्ट हुए हैं, यानी दस दिन तक तो अपना भोजन निपटा के गए होंगे, ठीक है भैया। पच्चीस दिन का खाना मौजूद था, दस दिनों के बाद दूसरे हॉस्टल में शिफ्ट किया है, यानी कि अभी साढ़े तीन सौ लोगों का पंद्रह दिन का खाना अभी भी मौजूद है। क्या ये बात आपको समझ में आ गई? भाई दस दिनों के बाद दूसरे हॉस्टल में शिफ्ट करना है, दस दिनों तक उन्होंने अपना खाना निपटाया होगा, अभी भी साढ़े तीन सौ लोगों का पंद्रह दिन का खाना मौजूद है। ये जो बचा कुचा खाना है, ये पता चलता है कि ये इक्कीस दिन में चला है। तो मेरे दोस्त मुझे नहीं पता यहां कितने व्यक्ति हैं, क्या इन्होंने ये इक्कीस दिन में खत्म किया है? ये बचा कुचा खाना जो है ए व्यक्तियों ने इक्कीस दिन में खत्म किया है। तो इक्कीस इधर गुणा में है, इधर आके भाग में हो जाएगा, तीन पंजे पंद्रह, तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा, सात से काटा तो यानी यहां जो खाने वाले लोग हैं वो ढाई सौ लोग हैं। यहां जो खाने वाले लोग हैं ये ढाई सौ लोग हैं। जो खाना साढ़े तीन सौ का पंद्रह दिन का बचा हुआ था वो ढाई सौ लोगों का इक्कीस दिन का खाना होगा। तो मेरे दोस्त जाने वाले व्यक्ति कितने हो जाएंगे? साढ़े तीन सौ में से केवल ढाई सौ रह गए, तो जाने वाले व्यक्ति हैं भैया सौ। सौ लड़कों को दूसरे हॉस्टल में शिफ्ट कर दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, एक और क्वेश्चन इसी के जैसा है, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? हाँ, डायरेक्ट हो जाता तो डायरेक्ट कर लो, ये कौन सा इनडायरेक्ट है भाई, एक ही लाइन में तो करा रहा हूं मेरे दोस्त, ये कौन सा इनडायरेक्ट है? पर चलो क्या ही कहें आपसे, अब बताइए क्या ही कहें आप लोगों से, आप जल्दी से बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, क्वेश्चन ने क्या कहा है? किसी किले में 400 व्यक्तियों के लिए 60 दिन की खाद्य सामग्री है। व्यक्ति कितने हैं? 400। और कितने दिन का खाना मौजूद है? 60 दिन का खाना मौजूद है। 35 दिन बाद 100 व्यक्ति आते हैं, तो 35 दिन तक तो ये अपना खाना निपटा चुके होंगे। अभी भी 25 दिन का खाना मौजूद है, यानी मैं कह सकता हूं कि 400 व्यक्तियों का अभी भी 25 दिन का खाना मौजूद है, क्योंकि 35 दिन बाद और व्यक्ति आ रहे हैं, 35 दिन तक तो इन्होंने अपना खाना खा लिया होगा। ठीक है भाई, 400 व्यक्तियों का अभी 25 दिन का खाना मेरे पास मौजूद है। 100 और व्यक्ति आ जाते हैं तो अब 500 व्यक्ति हो गए। तो अब कितने दिन ये खाना चलेगा? मैंने मान लिया ये दिन खाना ये चलेगा। तो मेरे दोस्त 500 गुणा में है, इधर आके भाग में हो जाएगा, यानी अब जो ये खाना चलने वाला है केवल और केवल 20 दिन चलने वाला है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि अब खाना कितने दिन चलेगा तो कहना 20 दिन चलेगा। और अगर आपसे पूछा जाए कितने दिन पहले खत्म हो जाएगा तो पहले 25 दिन का खाना मौजूद था, अब 20 दिन चलता है तो 5 दिन पहले खत्म हो जाएगा। दोनों क्वेश्चन वो आपसे पूछ सकता है। पुरुष समान मात्रा में भोजन करते हैं, ये तो बढ़िया बात बताई है। खाद्य सामग्री कितने दिन तक चलेगी तो जवाब होगा 20 दिन तक। ठीक है, अगर पूछे कितने दिन पहले खाद्य सामग्री खत्म हो जाएगी तो जवाब होगा 5 दिन पहले। आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर 40। हाँ बेटा, ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जो है मेथड से होता है या फिर ये ऑप्शन से होता है, लेकिन इसमें पॉइंट में वैल्यूज दी हुई हैं, तो ये क्वेश्चन जो है आप लोगों का ऑप्शन से भी मुश्किल हो जाएगा और मेथड से तो इसमें इक्वेशन बनानी पड़ती ही है। तो या तो इस क्वेश्चन को समझ लो जिसमें दो वाला दिया हुआ है, या फिर इकतालीसवें क्वेश्चन को समझ लो जिसमें तीन वाला दिया हुआ है। ठीक है, एक कह रहा भाभी जी की फोटो दिखा दो, इतनी बढ़िया बढ़िया फोटो दिखा रहा हूं, ये अच्छी ना लग रही है? भाभी जी की फोटो देखेगा मेरे साथ ही, भाभी जी की फोटो सम्मान समारोह में। 40 <laughs> आप भी क्या सोचते होगे यार ऐसी भी क्या चीज है सम्मान समारोह में, जो भी चीज देखो सम्मान समारोह, सम्मान समारोह, सम्मान समारोह है। चालीसवां क्वेश्चन होमवर्क है, एक बार पढ़िए थोड़ा सा, और उसी के जैसा इकतालीसवां क्वेश्चन है लेकिन तीन वैल्यूज हैं, थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, उसे मैं करा देता हूं। ठीक है, उसे मैं करा देता हूं, है ना। चालीसवां क्वेश्चन होमवर्क में, एक किसी काम को पूरा करने में बी द्वारा उसी काम को पूरा करने में लिए गए समय से 12 घंटे कम समय लेता है। एक साथ काम करने पर वे साढ़े सत्रह घंटे में कार्य पूरा कर सकते हैं, तो 60% कार्य करने में बी को कितने घंटे लगेंगे, ये आपको होमवर्क में देता हूं। और इसी के जैसा तीन वाला जो है वो मैं अब करा देता हूं। ठीक है, आप मेरी बात समझ गए मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अगर मुझे एक ही कराना होता तो मेरे साथी मैं लाता ही नहीं उस क्वेश्चन को। ध्यान से सुनना।
ए बी तथा सी मिलकर किसी काम को ए की तुलना में छह घंटे कम तथा बी की तुलना में एक घंटे कम में करते हैं। यानी कि ए बी और सी किसी काम को ए की तुलना में छह घंटे कम में करते हैं, तो अगर ये एक्स घंटे में करते हैं तो ये इससे छह घंटे ज्यादा में करता होगा। बी की तुलना में एक घंटे कम में करते हैं, ये अगर एक घंटे कम में करता है तो बी एक घंटे ज्यादा में करता होगा, कोई दिक्कत? तथा सी की तुलना में आधे समय में करते हैं, अगर सी की तुलना में आधे समय में करते हैं तो सी इससे दुगने समय में करता होगा। क्या ये बात क्लियर है? क्या ये बात आप लोगों की क्लियर है? तो आप कहेंगे जी बिल्कुल क्लियर है। अब मेरे दोस्त ऐसे क्वेश्चन को करने का तरीका क्या होता है, उस तरीके को थोड़ा सा समझ लीजिए। अगर ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है तो ऐसे क्वेश्चन को हम लोगों को मेरे दोस्त किससे जाना होता है, मेथड से जाना होता है या बाई ऑप्शन जाना होता है। ठीक है, बाई ऑप्शन जा नहीं सकते क्योंकि उसने दोनों ना दोनों का मिला के कहा है। ठीक है भाई, अब देखना थोड़ी सी ध्यान से समझना बात। अगर मैं आपसे कहूं ए एक दिन में कितना कार्य करेगा, तो अगर पूरा कार्य x प्लस छह दिन में तो एक दिन में इतना कार्य करेगा। बी एक दिन में कितना कार्य करेगा, तो पूरा कार्य x प्लस वन दिन में तो एक दिन में इतना कार्य करेगा, है ना। और सी एक दिन में कितना कार्य करेगा, एक दिन में इतना करेगा। अगर मैं तीनों का एक दिन का कार्य पूछूं तो तीनों का एक दिन का कार्य इतना होगा। भाई आप a plus B plus C का एक दिन का कार्य जोड़ोगे तो क्या तीनों के एक दिन के कार्य के बराबर आएगा? बस यहां से सॉल्व करना है, यहां से मेरा दोस्त सॉल्व करना है, सॉल्व करना ही मुश्किल है। देखिए थोड़ा सा ध्यान से, ये वन प्लस टू एक्स है, इधर आके वन माइनस टू एक्स हो जाएगा, हो जाएगा क्या? तो आप कहेंगे बिल्कुल हो जाएगा। एलसीएम कितना आएगा, टू एक्स आएगा, एक्स की गुणा दो आएगा, माइनस एक आएगा। यहां देखिए इन दोनों का एलसीएम आएगा x प्लस छह और x प्लस एक आएगा क्या? इधर क्या आ जाएगा बेटा, x प्लस एक आएगा और प्लस x प्लस छह आएगा, है ना। अगर इंपोर्टेंट नहीं होता तो दोस्त बिल्कुल भी नहीं कराता, ये बात अपने दिमाग में सेट कर लो। एक्स स्क्वायर होगा प्लस एक्स होगा प्लस छह की गुणा करेंगे छह एक्स होगा प्लस छह होगा इज इक्वल टू एक बटे दो एक्स हो जाएगा। क्या ये बात समझ में आ गई है? दो एक्स की गुणा दो एक्स में करेंगे चार एक्स स्क्वायर होगा प्लस दो एक्स की गुणा सात में करेंगे चौदह एक्स हो जाएगा। एक्स स्क्वायर की गुणा एक में करेंगे एक्स स्क्वायर होगा, छह और एक सात एक्स की गुणा एक में करेंगे सात एक्स होगा और छह की गुणा एक में, क्या ये बन चुकी है आपके सामने? अब आप एक चीज देखना, एक चीज देखना मेरे दोस्त, चार एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर जाएंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर होगा और ये चौदह में से सात जाएंगे सात एक्स बचेगा माइनस छह। बस यहां से इसके फैक्टर कर लेना।
यहां से इसका फैक्टर कर लेना मेरे दोस्त। छह तीन अट्ठारह आप क्या लिखोगे, थ्री एक्स स्क्वायर। बीच वाली संख्या को ऐसे तोड़िए कि गुणा करके तो अट्ठारह आए, जोड़ के घटा के सात आए। तो आप लिखेंगे नाइन एक्स में से दो एक्स घटाओगे तो सात आएगा, गुणा करके अट्ठारह आएगा। तो आप यहां से देखिए तीन एक्स कॉमन ले लीजिए, एक्स प्लस तीन बचेगा, माइनस दो कॉमन ले लीजिए, एक्स प्लस तीन बचेगा। एक एक्स की वैल्यू तो आ जाएगी दो बटे तीन और एक एक्स की वैल्यू हो जाएगी माइनस तीन आ जाएगी। आगे क्या, माइनस में कभी समय हो नहीं सकता, ठीक है। अब क्वेश्चन ने क्या कहा है, ए तथा बी मिलकर काम कितने दिनों में पूरा करेंगे। ए तथा बी कह रहा है दोस्त मिलकर कितने दिनों में पूरा करेंगे। एक्स की वैल्यू कितनी आई है, दो बटे तीन। ए कितने दिन में करेगा बेटा, ए करेगा दो बटे तीन में छह जोड़िए, तो क्या ये बीस बटे तीन में किसी काम को बीस बटे तीन में करता है। और बी कितने दिन में करेगा किसी काम को, तो आप कहेंगे पांच बटे तीन में कर देगा। अब क्वेश्चन वही बन चुका है जो पुराना होता है, ठीक है। तो ए किसी काम को बीस बटे तीन दिन में करता है और बी उसी काम को पांच बटे तीन दिन में करता है, तो क्या दोनों से कटने वाली संख्या बीस हो जाएगी। एक दिन में तीन कार्य और एक दिन में बारह कार्य करेगा, हाँ या ना। और अगर दोनों मिलेंगे तो एक दिन में पंद्रह कार्य होगा, बारह और तीन पंद्रह, तो बीस कार्य कितने दिन में हो जाएगा। तो सभी बच्चों का गलत जवाब है, सभी बच्चों का गलत जवाब है। जो दो बटे तीन आंसर दे रहे थे वो बिल्कुल गलत जवाब दे रहे थे मेरे दोस्त। सही जवाब क्या हो जाएगा, चार बटे तीन हो जाएगा। सही जवाब चार बटे तीन। अब आप पूछोगे जी इसकी कोई छोटा तरीका, भाई मेरे पास तो नहीं है। आप भी मेहनत कर लो थोड़ी सी, मैं भी थोड़ा सा देख लूंगा, आप भी मेहनत कर लो, मैं भी थोड़ा सा देख लूंगा मेरे दोस्त, देख लेंगे। वैसे तो अगर ये बीच में आ जाता है तो स्किप करेंगे, और अगर इसका कोई शॉर्ट तरीका ऑप्शन ऐसा होता कि ऑप्शन से कर सकते थे तो हम इसे ऑप्शन से कर रहे होते, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन सामने आया है और सीजीएल प्री में पूछा गया है, तो मेरे दोस्त फिर मैंने इसलिए आपको करा दिया कि आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, आइडिया होना चाहिए कि ऐसे क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। मेरे कहने से एक बार इसे चाहे पेपर में छोड़ देना, मेरे कहने से इसे एक बार करके देख लेना मेरे साथी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, ज्यादा ज्यादा देर का खेल नहीं है, है ना, ज्यादा देर का खेल नहीं है, केवल 50 क्वेश्चन है, 50 क्वेश्चन है आप लोगों के सामने Time & Work के।
चलिए फटाफट बताइए क्या होगा। हाँ, क्वेश्चन ने कहा है, क्वेश्चन ने कहा है एक ठेकेदार ने 22 दिन में एक सड़क परियोजना पूरी करने का ठेका लिया। ठेकेदार ने कहा है कि ठीक है भाई 22 दिन में मामले को निपटा देंगे। 90 आदमियों को काम पर लगाया, 9 दिन के बाद 30 और आदमियों को काम पर लगा दिया और काम जो है वो निर्धारित समय से एक दिन पहले हो गया। अगर 30 आदमियों को काम पर ना लगाया गया होता तो काम निर्धारित समय से कितने दिन देरी से पूरा होता, वो आपसे ये कह पूछना चाह रहा है। ठीक है, अब देखिए थोड़ा सा समझिए, दूसरा तरीका नहीं है मेरे दोस्त, समझिए। एक ठेकेदार ने 22 दिनों में एक सड़क परियोजना पूरी करने का ठेका लिया और 90 आदमियों को काम पर लगाया। यानी कि मेरे दोस्त ध्यान से समझना, 90 आदमियों को काम पर लगाया है और 9 दिन तक उन 90 व्यक्तियों ने काम किया है, तो क्या काम कितना हो जाएगा, 810 काम वो कर चुके हैं। ठीक है, अब ध्यान से सुनिए, देखो 90 आदमियों को काम पर लगाया है, 9 दिन के बाद यानी 9 दिन तक इन 90 व्यक्तियों ने काम किया तो 810 काम खत्म कर दिया है। ठीक है, 30 और आदमी काम पर लगा दिए गए, तो यानी अब कितने व्यक्ति हो गए, 120 व्यक्ति हो गए। और काम निर्धारित समय से एक दिन पहले पूरा हो गया था। ठेका कितने दिन का लिया था, 22 दिन का। 9 दिन पहले बीत चुके हैं, बचे कितने, 13 दिन। और 13 से भी एक दिन पहले काम हो चुका है, तो क्या इन 120 व्यक्तियों ने 12 दिन काम किया होगा, यानी कि 1440 यहां काम हो चुका होगा, हो चुका होगा मेरे दोस्त। अब ध्यान से सुनिए, क्या ये टोटल काम जो कर चुके हैं 0 4 और 1 5 8 और 4 12 को 2, क्या टोटल काम जो था वो 2250 करना था? उसने कहा है अगर ये 30 व्यक्ति ना लगे होते तो काम कितने दिन लेट होता। अगर ये 30 व्यक्ति ना लगे होते तो उस केस में 2250 काम जो है वो 90 व्यक्ति करते, और 90 व्यक्ति कितने दिन में करते, क्या 90 व्यक्ति 25 दिन में करते? हाँ या ना? ठेका कितने दिन का था, 22 दिन का था। ये 90 व्यक्ति कितने दिन में कर रहे हैं, 25 दिन में कर रहे हैं, तो काम कितने दिन लेट हो जाता? तो सवाल का जवाब हो जाता 3। बताओ भाई, खोदा पहाड़ निकली चुहिया, खोदा पहाड़ निकली चुहिया। बहुत बढ़िया, ध्यान से सुनना मेरे साथी, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। एक ठेकेदार ने 22 दिन में एक सड़क परियोजना पूरी करने का ठेका लिया। ठेकेदार ने कह दिया भाई काम को 22 दिन में निपटा दूंगा, 90 व्यक्तियों को काम पर भी लगा दिया, लेकिन 9 दिन के बाद ठेकेदार को लगा भाई काम समय पर नहीं हो पाएगा, यानी इन 90 व्यक्तियों ने 9 दिन काम किया है, काम एक 810 कर दिया होगा, हाँ या ना? अब मेरे दोस्त 30 व्यक्ति और जुड़ गए, यानी व्यक्ति हो गए 120।
काम जो है वो एक दिन पहले हो जाता है, यानी 21 दिन में काम हो जाता है। तो 9 दिन तो पहले ही हो चुके हैं, 21 दिन में काम हो रहा है, यानी इन 120 व्यक्तियों ने 12 दिन में काम किया होगा, तो इन्होंने 1440 काम कर दिया होगा। पहले 810 काम हो चुका है, 1440 यहां काम हो चुका है, क्या टोटल काम 2250 हो जाएगा? उसने कहा अगर ये 30 व्यक्ति ना लगे होते तो फिर क्या मेरे दोस्त 90 व्यक्ति ही इस काम को कर रहे होते, तो वो बच्चे 25 दिन में काम खत्म करते। ठेका है 22 दिन का, काम हुआ है 25 दिन में, तो लेट कितने दिन होगा? तो सवाल का जवाब 3 दिन लेट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 43, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 43, सर जी कल भी क्लास होगी? बिल्कुल होगी। कल भी सर आपने बोला था कि कल के कुछ क्वेश्चन एलसीएम और एचसीएफ के लाऊंगा, भाई बोला था, लेकिन वो चीज पॉसिबल नहीं है अभी। बोला था तो मैं अभी ये भी तो बोल रहा हूं कि अगर Pipe एंड टंकी नहीं होता है तो हम उसे एक साथ कर लेंगे, ठीक है, करा दूंगा, आप दिक्कत मत लो, परेशान मत हुआ करो, जो करा रहा हूं पहले उसे तो कर लो। भाई पानी पिलवाना। चलिए क्या हो जाएगा बेटा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने कहा है एक ठेका छप्पन दिनों में पूरा करने के लिए 104 आदमी काम पर लगाए गए जो प्रतिदिन 8 घंटे काम करते हैं। छप्पन दिनों में एक ठेका पूरा करना है और कितने व्यक्ति काम पर लगाए गए हैं? 104 आदमी काम पर लगाए गए हैं जो प्रतिदिन कितने घंटे काम करते हैं? 8 घंटे प्रतिदिन काम करते हैं। 30 दिनों में काम का दो बटे पांच भाग पूरा हो गया है। कितने अतिरिक्त आदमियों को काम पर लगाना होगा ताकि काम समय पर पूरा किया जा सके यदि अब प्रत्येक व्यक्ति प्रतिदिन 9 घंटे काम करता है? तो भैया लगा दो एमडीएच, कैसे लगाओगे बताइए मुझे थोड़ा सा। छप्पन व्यक्ति, 104 व्यक्तियों ने कितने दिन काम किया है? 104 व्यक्ति काम पर लगाए हैं, 30 दिनों में काम किया है और प्रतिदिन कितने घंटे काम किया है? 8 घंटे काम किया है और कितना काम खत्म कर दिया है? दो बटे पांच कार्य, दो बटे पांच कार्य ऐसे लिख देंगे, ठीक है। कितने अतिरिक्त आदमियों को काम पर लगाया जाए, यानी मैंने मान लिया यहां ए व्यक्ति काम कर रहे हैं ताकि काम समय पर पूरा हो जाए। बेटा 30 दिन तो यहां बीत चुके हैं, ठेका कितने दिन का लिया है? छप्पन दिन का, तो 30 दिन हो चुके हैं, तो ये वाले व्यक्ति कितने दिन काम करेंगे? केवल 26 दिन काम करेंगे। प्रतिदिन कितने घंटे काम करते हैं? 9 घंटे काम करते हैं। और शेष काम पूरा हो जाए, अगर दो बटे पांच कार्य हो चुका है तो तीन बटे पांच कार्य जो होगा वो शेष कार्य होगा। क्या यहां से यहां की व्यक्तियों की संख्या निकाल सकते हो? अब देखिए मेरी बात को थोड़ा सा समझिए, काटा पीटी मचाइए दोस्त। दो से काटिए पंद्रह बार कटेगा, तीन से काटिए तीन बार कटेगा, 26 से काटिए चार, छब्बीस दूनी बावन, बावन दूनी एक सौ चार, चार बार कट जाएगा, ठीक है। पांच तिया पंद्रह से पंद्रह कट जाएगा, आठ पंजे चालीस, चालीस चौका एक सौ साठ हो जाएगा। यानी यहां पे कितने व्यक्ति काम कर रहे थे, क्या कोई मुझे बताएगा? तो आप कहेंगे 160 व्यक्ति काम कर रहे थे। मेरे दोस्त शुरुआत में कितने व्यक्ति लगे थे? 104 आदमी। तो कितने और एक्स्ट्रा लगाए होंगे? यानी यहां पे काम करने वाले जो थे वो छप्पन व्यक्ति और एक्स्ट्रा लगाए होंगे। और उसने वही पूछा है कि यहां पे कितने एक्स्ट्रा लगाऊं कि काम जो है वो समय पर हो जाए, ठीक है। 104 व्यक्तियों ने 30 दिन कार्य किया, दो बटे पांच कार्य कर दिया, प्रतिदिन आठ घंटे कार्य किया। यहां कितने व्यक्ति कार्य करें कि काम समय पर हो जाए? तो 30 दिन हो चुके हैं, 26 दिन बचे, दो बटे पांच हो चुका है तो तीन बटे पांच करना होगा और प्रतिदिन 9 घंटे कार्य करते हैं। बस यहां से एक ही वैल्यू निकालनी होगी, ठीक है। चलिए next question, Delhi police previous year के क्वेश्चन है। क्या आप लोग तैयार हैं? आप लोग तैयार हैं मेरे दोस्त? पंद्रह क्वेश्चन ऐसे हैं, पंद्रह भी नहीं होंगे, दस बारह क्वेश्चन होंगे ऐसे जो दिल्ली पुलिस के क्वेश्चंस लेके आया हूं। एक बार आप लोगों को दिखाऊंगा जरूर कि दिल्ली पुलिस में क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं। दिल से स्वागत किया जाए एक बार। बताइए, चलें, बदलें गेर, तैयार हो? अब तो नहीं जाओगे, अब तो नहीं जाओगे क्लास को छोड़ के? दिखा दूं बेटा क्वेश्चंस को, कैसे क्वेश्चंस पूछे गए, कैसे क्वेश्चंस पूछेगा। पहला क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन का जवाब नहीं दूंगा, पहले आप लोगों का जवाब मांगूंगा। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आप लोगों से ना बने। बताइए, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2 दिसंबर 2020 थर्ड शिफ्ट, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। देखिए, ए और बी एक साथ मिलकर किसी काम को 10 दिन में समाप्त कर सकते हैं। पकड़ो रफ्तार, ए प्लस बी 10 दिन में, बी और सी उसी काम को 15 दिन में करते हैं, बी और सी उसी काम को 15 दिन में, आगे आओ, ए और सी उसी काम को 20 दिन में करते हैं, 20 दिन में। बेटा फटाक से इधर 60 लिख देना बिना सोचे समझे, यहां छह लिख देना, यहां 4 लिख देना, यहां 3 लिख देना, तीनों को जोड़ना 13 लिख देना, आधा कर देना साढ़े छह लिख देना, और इधर A plus B plus C लिख देना। ऐसा कितने लोग कर चुके हैं? A plus B plus C, A plus B plus C एक दिन में साढ़े छह काम करते हैं। क्वेश्चन ने कहा अकेला सी कितने दिन में करेगा, ये वाले भैया पूछ रहा है, तो इन वाले भैया की वैल्यू रख दो। ये वाले भैया एक दिन में छह काम, तो आध छह इधर माइनस का हो जाएगा, तो बेटा सी एक दिन में आधा काम करेगा।
सी एक दिन में आधा काम करेगा तो 60 काम कितने दिन में कर देगा? 60 काम कितने दिन में कर देगा? तो जवाब 120 दिन आएगा, option number D. Next question बताइए फटाफट, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब, फटाफट बता दो दोस्त। हाँ ठीक है, बहुत शानदार, बहुत शानदार, लाजवाब। जल्दी से बताएंगे एक बार, सभी दोस्त बताएंगे, ऐसे ढीले मत पड़ो। एक बार लाइक की तरफ देख लेंगे, क्या वो अंगूठा नीला है? <laughs> क्या वो अंगूठा नीला है भाई? एक बार पोल की व्यवस्था की जाए इन 10-12 क्वेश्चन पे। चलिए क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, एक किसी काम का 33 सही एक बटे तीन, क्या इसका मतलब एक बटे तीन होता है? कितने दिन में? 10 दिन में। तो क्या पूरा कार्य 30 दिन में? वाकई लाजवाब। छियासठ सही दो बटे तीन का क्या बता पाएंगे? दो बटे तीन होता है कितने दिन में? 8 दिन में। तो पूरा कार्य कितने दिन में? 12 दिन में। आगे बढ़ो, 30 और 12 का एलसीएम 60 होगा, एक दिन में दो कार्य, एक दिन में पांच कार्य। आगे बढ़ जाओ, दोनों ने एक साथ मिलकर 8 दिनों तक काम किया, क्या एक दिन में 7 कार्य तो 8 दिन में 56 कार्य कर देंगे? आगे बढ़ो, शेष काम को सी ने अकेले 3 दिनों में पूरा किया, 60 में से 56 गया तो 4 बचा, और ये 4 काम सी 3 दिन में करता है, तो क्या सी का एक दिन का काम चार बटे तीन आ गया? ए और सी एक साथ मिलकर मूल काम का पांच बटे छह काम, 60 का पांच बटे छह काम निकालो, तो क्या आप कहेंगे 50 काम की बात कर रहा है? ए और सी अगर मिलेंगे तो एक दिन में कितना काम सी चार बटे तीन करता है, ए एक दिन में 2 करता है, तो क्या एक दिन में होने वाला काम दस बटे तीन होगा? तीन दूनी छह और चार दस बटे तीन होगा। अगर टोटल काम को दस बटे तीन काम से डिवाइड कर दूं तो बेटा क्या ये टोटल दिन आ जाएंगे? 15 दिन। Option number D, option number D. बात क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन, फटाफट बताइए। क्वेश्चन नंबर 46 का क्या हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब? एक ये क्वेश्चन पूछा गया है आप लोगों से, दिल्ली पुलिस में क्वेश्चन पूछा गया है। क्या कहना चाह रहा है भाई क्वेश्चन? क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि एक अधिकारी किसी कार्य को 30 दिनों में पूरा करने का दायित्व लेता है, यानी कहने का मतलब है पूरा ठेका जो लिया वो कितने दिनों का लिया, तो आप कहेंगे 300 दिनों का पूरा ठेका ले लिया। वह 300 व्यक्तियों को 60 दिनों के लिए नियुक्त करता है। वो कहता है भाई 300 व्यक्ति लग जाओ और 60 दिन में काम को निपटा दो।
और वे आधा कार्य ही पूरा कर देते हैं। अब ध्यान से सुनना, अगर 300 व्यक्तियों को लगाया है और 60 दिन में उन्हें काम पूरा करना है तो वो आधा कार्य कर पाए, यानी 1800 काम जो है वो आधा कार्य है, तो पूरा कार्य कितना हो जाएगा? 3600 हो जाएगा। ये टोटल वर्क आप लोगों के सामने आ चुका है। अगर 1800 काम जो है वो आधा कार्य है तो पूरा कार्य कितना हो जाएगा? 3600 कार्य हो जाएगा। चलो भाई एक सेकंड, एक मिनट का आप लोगों का टाइम जो है वो थोड़ा सा खराब तो नहीं कह सकता, आप लोगों के बीच से ही आप जैसे भाई बहन की तरह ही कुछ बच्चे आए हैं जो मिलने आए हैं, जो पेट का एग्ज़ाम देने आए हैं, तो मिल लो, है ना। ये भाई हैं जो पेट का एग्ज़ाम देने आए हैं, तो आप अभी तो ये पेट का एग्ज़ाम देने आए हैं, आप लोगों को अब सिलेक्शन लेके आना है। ये भाई की भी मैं यही कहूँगा कि आगे जब नेक्स्ट टाइम आए तो सिलेक्शन लेने लेके ही आए और सम्मान समारोह में अब अच्छे से मिले, ठीक है। तो कैसा हुआ आप सभी का एग्ज़ाम? बढ़िया। <laughs> चलो चलो, बहुत बहुत धन्यवाद। चलो, कहाँ से? यहीं आसपास से हो? अरे बहुत दूर से आए हो। पेपर अच्छा हुआ ना? चलो चलो ठीक है भाई, ठीक, बहुत बढ़िया। ठीक। हाँ साइड प्लीज हो गए। अब तो आप ये करके दिखाओगे, बोल के दिखाओगे। जल्दी से बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? क्वेश्चन क्या कह रहा है? <laughs> एक अब भी ये कहने पे लगा, सर जी भाभी को दिखाओ, भाभी को दिखाओ। भैया कैसे करके मानेगा, एड्रेस दे दूंगा, घर आ जाना, घर देख जाना, है ना। अब मैं कहां से भाभी को अपने साथ ही लाऊं, कैसे तुम्हें दिखाने को। चलिए क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, एक अधिकारी किसी कार्य को 300 दिनों में पूरा करने का दायित्व लेता है, यानी ठेका लेता है कि भाई 300 दिनों में काम को निपटा दूंगा। वह 300 व्यक्तियों को 60 दिनों के लिए नियुक्त करता है और वे आधा कार्य पूरा कर देते हैं, यानी 300 व्यक्तियों ने 60 दिन में 1800 काम किया, पर ये 1800 काम जो था ये आधा कार्य था, इसका मतलब पूरा कार्य जो रहा होगा वो 3600 कार्य रहा होगा। ये बात आप लोगों के सामने आ चुकी है, ठीक है। अब देखिए आगे पढ़िए, उसके बाद वह व्यक्तियों की संख्या कम करके 100 कर देता है जो 120 दिनों तक कार्य करते हैं। अब ध्यान से सुनना मेरे दोस्त, <clears throat> आधा कार्य पूरा कर देते हैं, उसके बाद वह व्यक्तियों की संख्या कम करके 100 कर देता है। व्यक्तियों की संख्या कम करके कितनी कर दी? 100 कर दी, जो 120 दिनों तक कार्य करते हैं। 120 दिनों में इन्होंने कितना कार्य कर दिया होगा मेरे दोस्त? 12,000 कार्य कर दिया होगा। 18,000 वो पहले कर चुके हैं, 12,000 वो यहां कर चुके हैं, तो टोटल 30,000 कार्य कर चुके हैं, ठीक है। उसके बाद 20 दिनों का अवकाश रहता है। 20 दिन का मेरे दोस्त अवकाश है, यहां छुट्टी है, यहां कोई काम नहीं होगा, 20 दिन का अवकाश है। आगे आइएगा, कार्य पूरा करने हेतु शेष अवधि के लिए कितने व्यक्ति नियुक्त किए जाने चाहिए, यानी काम कितना बचा है मेरे दोस्त? 18,000 और 12,000, 30,000 काम हुआ है, बचा कितना है? 6,000 बचा हुआ है, क्योंकि टोटल कार्य 3600 था, टोटल कार्य 36,000 था, तो 6,000 कार्य अभी बचा हुआ है। मेरे दोस्त कार्य करने का ठेका कितने दिन का लिया है? आप कहेंगे 300 दिन का। यहां कितने दिन हो चुके हैं? 60 दिन। यहां कितने दिन हो चुके हैं? 120 दिन। 120 और 60 180 दिन हो चुके हैं। 20 दिन अवकाश के हो चुके हैं, यानी कि 200 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। मतलब कि 200 दिन कंप्लीट हो चुके हैं, तो 6000 काम जो है वो 100 दिन में करना होगा, यानी कि यहां केवल 60 लोग अगर आप लोग लगा दोगे तो यहां काम बन जाएगा। कितने लोग लगा दोगे? 60 लोग लगा दोगे तो काम बन जाएगा। ये क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा सकता था, ये क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा सकता था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। तो इस क्वेश्चन का जवाब क्या आ जाएगा? 60 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट बताइए क्या होगा। स्पीड ढीली नहीं पड़नी चाहिए आप लोगों की। 20 दिन ना जोड़े मैंने, कोई बात नहीं। फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने कहा है अकेले कार्य करते हुए एक किसी काम को 30 दिन में पूरा कर सकता है। फटाक से लिख दो 30। 10 दिन कार्य करने के बाद ए ने यह कार्य छोड़ दिया, यानी मेरे दोस्त ए किसी कार्य को 30 दिन में कर सकता है, 10 दिन कार्य करने के बाद छोड़ दिया, मतलब ए का 20 दिन का कार्य अभी भी बचा हुआ है। इस बात से सहमत हो? तो आप कहेंगे जी सहमत हैं इस बात से। उसने कहा है कि तब शेष काम को अकेले बी ने 32 दिनों में पूरा किया, यानी ये जो शेष कार्य था ये बी ने कितने दिनों में पूरा किया? तो आप कहेंगे 32 दिन में। तो अगर मैं आप लोगों से यहां से रेशो पूछूं ए और बी का, तो आप बताएंगे बत्तीस बटे बीस हो जाएगा। चार अट्ठे बत्तीस होता है, चार पंजे बीस होता है। ये जो निकल के आती है मेरे दोस्त, ये इफिशियंसी निकल के आती है। क्या इस बात से सहमत हो?
इफिशियंसी के जस्ट बाद आप लोगों को टोटल कार्य निकालना होता है। अगर एक ए जो है एक दिन में आठ काम तो बीस दिन में कितना काम कर देगा? क्या टोटल कार्य जो है वो 160 कार्य हो जाएगा? होगा या नहीं? तो क्वेश्चन ने पूछा क्या है, ए और बी उस काम को कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं? ए और बी एक दिन में तेरह काम तो 160 कार्य कितने दिन में? तो मेरे दोस्त 160 बटे तेरह हो जाएगा। आप कहेंगे तेरह एकम तेरह, तीन बचेगा तीस हो जाएगा, तेरह दूनी छब्बीस, बारह सही चार बटे तेरह, बारह सही चार बटे तेरह। गड़बड़ हुई है कहीं? एक सौ तेरह तेरह एक सौ उनहत्तर, एक सौ उनहत्तर और छह, एक सौ पिछहत्तर बाई तेरह। देखना भाई कैसे गड़बड़ हो रही है अकेले। अच्छा गड़बड़ गड़बड़ गड़बड़, ब्लंडर हो गया भाई साहब, ब्लंडर। देखिए ए एक दिन में आठ कार्य करता है तो टोटल तीस दिनों में पूरा करता है, टोटल तीस दिनों में पूरा करता है, एक दिन में आठ कार्य तो तीस दिनों में कितना कार्य करेगा? दो सौ चालीस कार्य। और दोनों मिलके कार्य कराना है तो एक दिन में तेरह कार्य तो दो सौ चालीस कार्य कितने दिन में? तेरह एकम तेरह होगा, कितना बचेगा? ग्यारह बचेगा, तेरह अट्ठे एक सौ चार होगा, अट्ठारह सही छह बटे तेरह इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। तो जो ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं वो बिल्कुल गलत दे रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का जवाब आएगा। जैसे ही आप लोगों के पास इफिशियंसी आ जाती है फिर आपको टोटल काम निकालना होता है। अगर ए एक दिन में आठ काम करता है तो पूरा कार्य तीस दिन में खत्म कर देता है, तो तीस की गुणा करनी होगी। अगर आप कहेंगे टोटल कार्य 240 है तो दोनों मिलके एक दिन में तेरह काम, तो 240 काम कितने दिन में, सवाल का जवाब ये हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने क्वेश्चन नंबर 48। बस दो क्वेश्चन और हैं, फटाफट मुझे बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। फटाफट बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 48, क्वेश्चन नंबर 48। ये आंकड़ा दस हजार के पार पहुंच जाना चाहिए था लाइक का, लेकिन आप लोग हैं इसे बढ़ाना ही नहीं चाहते हो, हैं कैसे काम चलेगा इसे देखेंगे एक बार। ए और बी किसी काम को क्रम से 12 दिन और 20 दिन में पूरा कर सकते हैं। ए किसी काम को 12 दिन में और बी उसी काम को 20 दिन में पूरा कर सकते हैं। 12 और 20 का एलसीएम 60 होगा, 12 पंजे 60 होगा और 20 तिया 60 होगा। ठीक है, वे दोनों 6 दिनों तक एक साथ मिलकर काम करते हैं, एक दिन में 8 कार्य, तो 6 दिनों तक काम करते हैं तो 48 कार्य वो कर चुके होंगे। ठीक है, शेष काम को सी द्वारा, बचा कितना बेटा? 12 काम बचा है, 12 काम बचा है। शेष काम को सी द्वारा अकेले 12 दिनों में पूरा किया जाता है। यहां से कंफर्म होता है कि सी एक दिन में एक काम करता है। ठीक है, ए और सी एक साथ मिलकर ए एक दिन में पांच काम करेगा और सी एक दिन में एक काम करेगा, दोनों मिलकर एक दिन में छह काम करेंगे। तो पूरे कार्य के दो बटे तीन भाग को, पूरा कार्य है साठ, इसका दो बटे तीन भाग को कितने दिन में खत्म कर देंगे, यानी वो चालीस काम के बारे में बात करना चाह रहा है। अगर चालीस काम कराना है, एक दिन में छह कार्य करना है, तो टोटल जो समय लगेगा वो बीस बटे तीन दिन लगेगा, और बीस बटे तीन दिन का मतलब छह सही दो बटे तीन दिन होता है। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर उनचास आप लोगों के सामने है, जल्दी से एक बार मुझे बताइए कि क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। सर जब हम सिलेक्शन लेके आएंगे तब भाभी को दिखा देना। ठीक है भाई, ठीक है, ठीक है, ये डन है, ये डन है। आप लोग मुझे याद दिलाना, तब मैं आपको भाभी को जरूर दिखाऊंगा, लाइव दिखाऊं या फोटो में दिखाऊं, तब आपको भाभी को जरूर दिखाऊंगा। खुश? <laughs> मतलब इतने उत्सुक क्यों है? चलिए फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। सवाल का जवाब देंगे एक बार सभी दोस्त। देखिए क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। क्वेश्चन ने कहा है कि किसी काम को करने के लिए एबीसी की क्षमताओं का अनुपात ये दिया हुआ है। एक साथ काम करते हुए काम को 27 दिन में पूरा कर सकते हैं। क्या कोई टोटल काम मुझे बता पाएगा, टोटल वर्क? अगर एक दिन में बात करूं तो पांच और तीन आठ और दो दस, एक दिन में तीनों मिलके दस काम करते हैं, तो 27 दिन में क्या उन्होंने काम 270 कर दिया होगा, हाँ या ना? तो आप कहेंगे जी टोटल काम 270 होगा। ए और बी ने एक साथ 15 दिनों तक काम किया। ए और बी एक दिन में पांच कार्य करते हैं, तो इन 15 दिनों में उन्होंने 75 कार्य कर दिया होगा। बचा कितना मेरे दोस्त? एक सौ पिचानवे कार्य अभी भी बचा हुआ है। अकेले सी द्वारा कितने दिनों में शेष काम पूरा कर लिया जाएगा? तो सी बच्चा एक दिन में पांच काम करता है, तो एक सौ पिचानवे काम कितने दिन में कर लेगा? उनतालीस दिन में मामला ही खत्म कर देगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचास, बताइए फटाफट बताइए क्या होगा, क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर पचास आप लोगों के सामने है। क्या कहना चाहते हैं क्वेश्चन महोदय? ए की तुलना में बी पांच गुना कार्यकुशल है। ए की तुलना में बी जो है वो पांच गुना कार्यकुशल है, यानी ए एक काम करता है तो बी पांच काम करता है, पांच गुना कार्यकुशल हो गया। अच्छा एक बात मुझे बताइए, क्या आपको ये नहीं पढ़ाया गया कि जो इफिशियंसी का रेशियो होता है नंबर ऑफ डेज का रेशियो जस्ट उसका उल्टा होता है? यानी किसी काम को खत्म करने में ये पांच दिन लेगा, उसी काम को खत्म करने में ये एक दिन लेगा। ठीक है भाई, देखिए बहुत बढ़िया।
क्वेश्चन ने क्या कहा है? बी एक कार्य को पूरा करने में ए से बावन दिन कम लेता है। मेरे हिसाब से कितने दिन कम ले रहा है? चार दिन। उसने कितने कहा है? बावन दिन। तो एक पार्ट की वैल्यू तेरह दिन आ जाएगी, तो पांच पार्ट की वैल्यू पैंसठ दिन आ जाएगी और एक पार्ट की वैल्यू तेरह दिन आ जाएगी। ए इसी काम को करने में पैंसठ दिन का समय लेता है और बी उसी काम को करने में तेरह दिन का समय लेता है। तो क्वेश्चन ने कहा यदि वो दोनों एक साथ कार्य करें तो वह कार्य कितने दिन में पूरा हो जाएगा। सबसे पहला काम है टोटल वर्क निकालना। अगर ए एक दिन में एक काम करता है तो पैंसठ दिन में क्या उसने पैंसठ काम किया होगा? क्या टोटल काम जो है वो पैंसठ आ चुका है? अगर दोनों मिलके आपसे पूछा जाता है कि दोनों मिलके काम को कितने दिन में खत्म करेंगे, तो ये दोनों मिलेंगे तो एक दिन में छह कार्य होगा, तो पैंसठ कार्य कितने दिन में हो जाएगा? तो आप कहेंगे दस सही पांच बटे छह दिन में हो जाएगा। दस छिंग साठ, साठ और पांच पैंसठ बटे छह। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है। अबे पानी की टंकी कहाँ है? अच्छा, ये delhi police के इन्होंने सारे ही डाल दिए हैं मेरे दोस्त। नेक्स्ट छह क्वेश्चन और बचे हैं अभी तो delhi police के। एक बार फटाफट मुझे इस क्वेश्चन को बताइए फटाफट। क्वेश्चन नंबर 21 क्या होगा? क्या हो जाएगा दोस्त इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? क्वेश्चन नंबर 21 कर लेंगे क्या? कर लेंगे? क्वेश्चन नंबर 21 क्या कहना चाह रहा है मेरे दोस्त? ठीक है, क्वेश्चन ने कहा है ए किसी काम को 18 दिन में पूरा कर सकता है, बी जो है ए से 50 परसेंट ज्यादा कुशल है। 50 परसेंट ज्यादा कुशल का मतलब होता है एक बटे दो। कौन कुशल है? बी। किससे ज्यादा? ए से। तो ए अगर दो काम करता है तो बी एक ज्यादा, क्या ए बी जो है वो तीन काम करेगा? अगर मैं आपसे टोटल वर्क पूछूं तो आप कहेंगे ए किसी काम को 18 दिन में करता है, ए एक दिन में दो काम करता है तो 18 दिन में कितना काम करेगा? तो क्या आप बता देंगे टोटल काम जो है वो 36 है, हाँ या ना? तो उसने कहा अकेले बी को उसी काम को करने में कितने दिन का समय लगेगा? तो बी एक दिन में तीन काम करता है तो 36 काम कितने दिन में कर देगा? तो क्या जवाब हो जाएगा 12 दिन में। तो उसी काम को करने में बी को जो समय लगेगा वो 12 दिन का समय लगेगा। ठीक है, पोल को हटा दो। क्वेश्चन नंबर बावन फटाफट बताइए बेटा क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? बंद कर देना सर।
सर मंडे को मेरा C I S F S C M का एग्ज़ाम है, बहुत बहुत सारा ऑल द बेस्ट, बहुत अच्छे से देख के आना, घबराना नहीं है, बहुत अच्छे से देख के आना है, यकीन मानना कि अच्छा करोगे, है ना। फटाफट मुझे जवाब देंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। ए किसी काम को 40 दिन में और बी उसी काम को 50 दिन में कर सकता है। ए किसी काम को 40 दिन में करता है और बी उसी काम को मेरे दोस्त 50 दिनों में कर सकता है। उन्होंने एक साथ मिलकर 40 और 50 का एलसीएम 200 आएगा। ये एक दिन में 5 काम करेगा, ये एक दिन में 4 काम करेगा, ठीक है। उन्होंने एक साथ मिलकर 5 दिनों तक काम किया, अगर दोनों एक साथ मिलेंगे तो 9 काम एक दिन में, तो 5 दिन में 45 काम वो कर देंगे। अगर 45 काम वो कर देंगे तो बचेगा कितना? आप कहेंगे 155 काम अभी बचा होगा। लेकिन फिर बाद में बी ने काम छोड़ दिया, शेष काम को ए अकेला कितने दिन में पूरा करेगा? ए एक दिन में 5 काम, तो शेष काम 155 है, तो 31 दिन में पूरा कर देगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, बहुत बढ़िया, बताइए फटाफट क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। एक बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताइए दोस्त क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। <laughs> बताइए जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। सबको ऑल द बेस्ट। क्वेश्चन ने क्या कहा है? क्वेश्चन ने यह कहा है ए किसी काम को 45 दिन में पूरा कर सकता है, ए किसी काम को 45 दिन में पूरा कर सकता है, वह 30 दिनों तक काम करता है और फिर काम छोड़ देता है। यानी अगर पूरा कार्य 45 दिन में कर सकता है और 30 दिनों तक कार्य कर चुका है तो हम कह सकते हैं ए का 15 दिन का काम अभी बचा हुआ है। यदि बी शेष काम 5 दिनों में करता है, यानी ए का 15 दिनों का जो काम है वो बी 5 दिनों में निपटा देता है, तो यहां से ए और बी की कार्यक्षमता निकाल लीजिए। 5 और 15, 5 एकम 5, 5 दिया 15। कार्यक्षमता के तुरंत बाद निकालना होता है टोटल काम। अगर ए एक दिन में एक काम करता है, पूरा 45 दिन में खत्म करता है, तो क्या टोटल वर्क जो होगा वो 45 हो जाएगा। अब ये देखो कराना किससे है। बी अकेले पूरे काम को कितने दिन में करेगा, तो बी एक दिन में 3 कार्य, तो 45 कार्य कितने दिन में करेगा मेरे दोस्त, 15 दिन में काम खत्म कर देगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया, ऊपर करना भाई।
ठीक है, बहुत शानदार। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आप लोगों के सामने है, क्वेश्चन नंबर चौवन। जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर चौवन आप लोगों के सामने है, जल्दी से बताइए। कल क्लास है, पहले ही सुन लेना, कल क्लास है आप लोगों की, ठीक चार बजे आप लोगों की क्लास है कल। तो ये मत सोचना कि कल संडे है, अगर संडे आपके लिए है तो संडे मेरे लिए भी है। अगर मैं आपके सामने पढ़ा रहा हूं, मैं आपके सामने पढ़ा रहा हूं तो आप लोग भी पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए फटाफट बताएंगे क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। व्यक्तियों के एक समूह ने किसी काम को 20 दिनों में पूरा करने का निर्णय लिया, लेकिन उनमें से पांच व्यक्ति अनुपस्थित रहे। यदि समूह के अन्य व्यक्तियों द्वारा उस काम को पूरा करने में 24 दिन लगे। मैंने मान लिया कि ए व्यक्तियों ने उस काम को पूरा करने का ठेका लिया और 20 दिन में उन्होंने ठेका ले लिया। पांच व्यक्ति समूह में अनुपस्थित रहे, यानी यहां जो काम किया वो ए माइनस पांच व्यक्तियों ने काम किया और इसी काम को 24 दिन में निपटा दिया है। दोस्त यहां क्या आ जाएगा, ये 20 ए आ जाएगा, 24 की गुणा ए में होगी, 24 ए होगा, माइनस चौबीस पंजे एक सौ बीस हो जाएगा। ये 120 इधर आएगा और 24 में से 20 जाएगा तो 4 ए बचेगा, यानी शुरुआत में व्यक्तियों की संख्या जो रही होगी वो 30 रही होगी। तो मूल समूह में कितने व्यक्ति थे, सवाल का जवाब हो जाएगा option number D, option number D. ठीक है भाई, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए पचपन और छप्पनवा क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क रहेगा। अगर समय तथा कार्य Pipe तथा टंकी कराना है जिसमें 25 क्वेश्चन है। राहुल सर की कल रीजनिंग की मैराथन है, कितने बजे से? राहुल सर की कल रीजनिंग की मैराथन है कितने बजे से? फटाफट मुझे एक बार बताएंगे भाई, कितने बजे से है राहुल सर की रीजनिंग की मैराथन? ग्यारह बजे से, कोई दिक्कत नहीं है, चार बजे मिलेंगे दोस्त, चार बजे मिलेंगे उनकी मैराथन के जस्ट बाद है, टेंशन काहे लेनी, ठीक है। कंप्यूटर की भी है तो मेरे बाद ही तो होगी कंप्यूटर की, या मेरे साथ साथ है? पॉसिबल है क्या मेरे साथ साथ होना? नहीं है ना, मेरे बाद ही होगी। चलिए, अगर आपको नहीं आना है, नए नए बहाने मत बनाओ, आप मत आना, ठीक है, अब मत आना, या कल की छुट्टी रख दें, बताओ।
कल वैसे टॉपिक कौन सा है? कल टॉपिक कौन सा है अपना, याद है कुछ? चलिए कोई नहीं। ए एक निश्चित काम को 18 दिन में पूरा कर सकता है, ए एक निश्चित काम को 18 दिन में पूरा कर सकता है और बी उसे 30 दिनों में पूरा कर सकता है, बी उसे 30 दिनों में पूरा कर सकता है। वे एक साथ मिलकर, भैया 18 और 30 का एलसीएम पूरी दुनिया जानती है कि 90 होता है, ये एक दिन में 5 कार्य, ये एक दिन में 3 कार्य करेगा। वे एक साथ मिलकर 9 दिनों तक काम करते हैं। अगर दोनों मिलेंगे तो एक दिन में 8 कार्य, तो 9 दिन में कितना कार्य कर देंगे? 72 कार्य वो खत्म कर देंगे। अब 90 में से 72 कार्य हो चुका है तो 18 कार्य बचा हुआ है। सी द्वारा 4 दिनों में पूरा किया जाता है तो क्या एक दिन में 9/2 कार्य किया जाता होगा? तो बी और सी एक साथ मिलकर उस कार्य को कितने दिन में खत्म करेंगे? तो बी और सी का एक दिन का कार्य निकाल लो। बी एक दिन में 3 कार्य और सी एक दिन में 9 कार्य, 3 दूनी 6 और 9 15/2 कार्य एक दिन में होगा। तो पूरा कार्य कितने दिन में खत्म हो जाएगा? 15/2 से डिवाइड कर दो, आंसर आएगा 12 दिन। आंसर कितना आएगा? 12 दिन। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ये रहा आपके लिए होमवर्क का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56, क्वेश्चन नंबर 56। अब आप मुझे बताओ, कल रेशो की क्लास है, रेशो की क्लास कर लेंगे, आसान चैप्टर है, मजा आएगा। हाँ बस मुझे ये मत बताना कि कल मैच है, मैच है हो या मत हो, वो आपको डिसाइड करना है कि आप मैच की तरफ जाना चाहते हो या पढ़ाई की तरफ जाना चाहते हो। जिसको अपना भविष्य संवारना था उनका भविष्य तो सुधरा हुआ है, आप अपने भविष्य की चिंता करो। अगर आप ये सोच रहे हो कि मैच देख के आपके अकाउंट में पैसे आ जाएंगे या आपका पूरा जीवन जो है ऐसे ही चल जाएगा, तो दोस्त खुशी से जाके मैच देखिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि मैच जो है बस उस टाइम में देखना है जब हम लोगों फ्री हों या हम लोगों को थोड़ा सा एंजॉय करना हो, तो मेरे ख्याल से ज़्यादा बढ़िया रिजल्ट आप लोगों के सामने आएंगे। बाकी मुझे ये कहानी मत सुनाया करो कि कल मैच है या ये है, कल मूवी आ रही है, कल मूवी लॉन्च हो रही है या फलाना ढिकना, ये कहानी मुझे मत बताया करो, ठीक है। जो काम आप लोगों को होते हैं वो मेरे लिए भी काम होते हैं। अगर मैंने ये रिवीजन का आ, मतलब बीड़ा उठाया है तो मैं चाहता हूं कि रिवीजन हो आप लोगों का। और रिवीजन कोई लिखा नहीं था कि भाई रिवीजन करा के देंगे, लेकिन मैं पिछले एक साल से आप लोगों के साथ जुड़ा हुआ हूं, शायद पिछले अप्रैल से आपके साथ जुड़ा हुआ हूं। मैं चाहता हूं कि आप लोगों को मैथ में जरा सी भी दिक्कत नहीं आए, और लास्ट टाइम पे भी लास्ट टाइम पे भी आप लोगों को रिवीजन कराने का मन किया है।
ठीक है, तो मिलेंगे कल एक बेहतरीन क्लास के साथ। टॉपिक होगा ratio and proportion, ratio and proportion. आज हम लोगों का टॉपिक था Time & Work। एक आधे घंटे की, एक घंटे की क्लास बची हुई है Pipe & Cistern की, आधा घंटे की क्लास बची हुई है एच सी एफ एल सी एम की। तो ये क्लास जो है हम वो बीच में ले लेंगे, आप टेंशन मत लीजिए, ठीक है भाई। हाँ, स्माइल करके जाऊंगा, आप टेंशन मत लो। लेकिन इस स्माइल के बदले आप लोग क्लास अगर अच्छी लगी है, क्लास मतलब मज़ा आया है, रिवीजन ठीक हुआ है, एक जेन्युइन फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगर वास्तव में आपको लगा है कि हाँ कुछ चीज़ें सीखने को मिली है, रिकॉल हुई हैं चीज़ें, तो एक कमेंट के थ्रू आप बताइएगा ज़रूर कि हाँ जी अच्छी लगी है क्लास और क्लास में हमारा शानदार रिवीजन हुआ है। और अगर कोई और सजेशन आप लोगों का होता है लास्ट मोमेंट पे तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ज़रूर दोस्त, मैं हर एक कमेंट को दोस्त रीड करता हूँ। ठीक है भाई, चलिए फिर मिलते हैं कल एक बेहतरीन क्लास के साथ शाम चार बजे। जुड़ना ना भूलिएगा, मैच वैच को छोड़ के क्लास के साथ जुड़ना है। और हाँ, ये रिचार्ज पीचार्ज करा के रखा करो, लाइब्रेरी में रुका करो, जहाँ बैठे हुए वहाँ रुका करो। कोई फिक्स नहीं है कि लाइब्रेरी से छः बजे ही जाना है, सात बजे ही जाना है, थोड़ा सा लेट चले जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी कुछ लोगों के साथ मजबूरियां हो सकती हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, वो आराम से घर चले जाएं, ठीक है। नेक्स्ट डे देख लोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। चलिए फिर मिलते हैं कल एक बेहतरीन क्लास के साथ। मन लगा के पढ़ाई करिए और कोशिश ये रहेगी कि हम पंद्रह में से एक भी नंबर अपना ना कटवाएं। हम पंद्रह के लिए लड़ाई लड़ेंगे, बाकी देखते हैं क्या होता है मेरे दोस्त, ठीक है। मिलते हैं कल, टाटा बाय बाय।